नमस्कार मेरे दोस्तों, मैं अशोक कुमार साहू, आपका मेंटर, आपका करियर गाइड। स्वागत करता हूँ आप सबका आपके अपने इंस्टीट्यूट voogly क्लासेस में। गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मेरे साथियों, मैंने अपना पूरा संडे आज आप लोगों को समर्पित करने का निर्णय लिया है और निर्णय ऐसे ही नहीं लिया गया। इसका परिणाम जब हम एग्ज़ाम में हॉल के अंदर बैठे होंगे, जब हम एग्ज़ाम दे रहे होंगे, तब मुझे इसका परिणाम दिखाई देगा। तो मेरे दोस्तों, मेरी सोच हमेशा से एक दूरगामी सोच रही है। एक फ्यूचर के विजन को लेकर के मेरे हर प्लानिंग, हर सोच मेरा प्लान करता हूँ। यानी कि मेरे साथियों, आज आप में से कई लोग हो सकता है nclex_classes को लेकर के अनभिज्ञ हों, नहीं जानते हों, फ्रेशर हों, न्यू हों, जाने अनजाने में, लेकिन आप जो ये क्लासेस पढ़ रहे हैं, इन सब का उचित परिणाम आपको परीक्षा हॉल के अंदर देखने को मिलेगा। मेरे दोस्तों, nclex को पूरा कंप्लीट कर लेना आपका ये एक बहुत ही बड़ा अचीवमेंट रहने वाला है, बहुत बड़ा अचीवमेंट रहेगा। इस 2000 सन के अंदर, 2023 के अंदर जितने लोगों ने इस nclex की क्लासेस को पढ़ने का सौभाग्य प्राप्त कर लिया, वो अपने जीवन के अंदर एक विशेष परिवर्तन, एक विशेष चेंज महसूस करेंगे। जाने अनजाने में आप इन क्लासेस को कंप्लीट करके अपने आप का लेवल, नॉलेज का लेवल, अपने आप के अंदर एक स्किल्स का लेवल और सबसे बड़ी बात एक पढ़ने का तरीका, एक way of teaching, way of learning, वो आप इन क्लासेस के माध्यम से सीख रहे हैं। और मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे समस्त जितने भी वुगलियंस हैं, चाहे फिर वो यूट्यूब के हैं, चाहे से फिर वो अपने achiever batch के हैं, चाहे से फिर वो अपने बेसिक वाले S N twenty seven batch के हैं, या अपने अर्जुन टेस्ट सीरीज के हैं, या अपने कोटा ऑफलाइन के स्टूडेंट्स हैं, उन सबको मैं रिकमेंड करता हूँ कि जो समर्पण की भावना के साथ मैं आप सबको Saunders वन बाय वन मेरे रोज रोज के छोटे छोटे प्रयासों से सिखाने का प्रयास कर रहा हूं, कोशिश कर रहा हूं। इन प्रयासों का उचित परिणाम हम लोगों को एग्जाम हॉल के अंदर देखने को मिलेगा। तो मेरे साथियों, आज के सेशन में बहुत कुछ अलग, बहुत कुछ डिफरेंट और बहुत कुछ खास होने वाला है। सेशन के अंत में मैं आप सबको एक ऐसा गुड न्यूज़, एक ऐसा रिवॉल्यूशनरी न्यूज़ भी देके जाऊंगा जो आपकी दिशा और दशा दोनों परिवर्तित कर देगा। इतना बड़ा, अगर मैं यूं कहूं कि मैं वैसे तो दानी नहीं हूं, मेरी इतनी औकात भी नहीं है कि मैं किसी को कुछ दे सकूं, मैं इतना बड़ा भी नहीं हूं कि किसी को कुछ देने लायक ईश्वर ने मुझे बनाया है। लेकिन मैं यूं कहूंगा मेरे साथियों कि मेरे पास जो ज्ञान है वो ज्ञान, मेरे पास जो संसाधन है वो संसाधन यदि मैं अगर नर्सिंग प्रोफेशन के लिए उपयोग करके आप लोगों को देता हूं, मेरे ज्ञान से आप लोगों को यदि अगर फायदा होता है, बेनिफिट होता है, तो जरूर मैं इस ज्ञान को आजीवन देना चाहता हूं, देता रहूंगा। और उसी से रिलेटेड आपको अंत में मैं जो आपको आज देने वाला हूं वो आपकी दिशा और दशा, आपकी तैयारी का रूपरेखा ही बदल के रख देगा, आपकी तैयारी के अंदर एक ऐसा परिवर्तन लेके आएगा। तो मेरे साथियों, आप सबसे मेरा अनुरोध, जिस तरीके से आप हमारे प्रोफेशन के लोगों की मदद कर रहे हैं, आप लोग जिस प्रकार से अपने दूसरे साथियों को कोऑपरेट कर रहे हैं, एक दूसरे को हेल्प कर रहे हैं, उससे मैं बहुत इंस्पायर हूं, आप सबसे बहुत इंस्पायर हूं। आप सबका ये नेचर, आप सबका ये आत्मविश्वास, आप सबका ये समर्पण, आपकी ये भावनाएं देख करके और मुझे आज बहुत अच्छा महसूस होता है कि आने वाले समय पर हमारा नर्सिंग प्रोफेशन एक नेक्स्ट लेवल का नर्सिंग प्रोफेशन होगा। हम सब मिलकर के जो आज नर्सिंग प्रोफेशन में कर रहे हैं, और खासकर मुझसे भी ज़्यादा खास इंपॉर्टेंट आप, आप जो ये दूसरे लोगों की मदद करने का नेचर आपके अंदर डेवलप हुआ जब से आप voogly क्लासेस में आए तब से, मुझे बहुत अच्छा लगता है। आज मैं देखता हूं अपना जो अचीवर का व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है, उसमें आपका नेचर मैंने देखा है, हेल्पिंग नेचर। किसी ने कहा कि मेरे पास Saunder's का पीडीएफ नहीं है, तो दूसरे साथी ने उसको तुरंत Saunder's का पीडीएफ दे दिया। किसी ने कहा मुझे ये क्वेश्चन नहीं आ रहा है, तो दूसरे साथी ने तुरंत उस क्वेश्चन का जवाब दे दिया। और ये चीज़ें, ये आपकी एक्टिवनेस किसी ने कहा कि मुझे क्या करना चाहिए, तुरंत दूसरे साथी ने उसको जो भी उससे बेटर सजेशन, बेटर मदद बन सकती थी, वो मदद पहुंचा दी। मेरे दोस्तों, ये आपके छोटे-छोटे प्रयास, ये आपका हेल्पिंग का नेचर, ये आपका आपके प्रोफेशन के प्रति जिम्मेदारी, यही सब वो छोटी-छोटी बातें हैं जो पढ़ाई से भी ज़्यादा ऊपर मानी जाती है। और अगर आपके इस नेचर से मैं कहूँ तो आपको हर कोई मदद करेगा। आपका यही नेचर, आपका यही एक संस्कार आपको जीवन में आगे बढ़ाएगा। तो मेरे साथियों, आज इस सेशन में आपको अंत तक पूरे अच्छे ढंग से रिवीजन क्लास का फायदा उठाना है और सारे क्वेश्चंस को रैपिडली रिवीजन कर लेना है। इस क्लास को शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट जानकारी जो आप सबको मैं बता देता हूं कि क्लास कैसा होगा, क्यों होगा, किस तरीके का होगा। तो मेरे साथियों, विशेष जानकारी सब लोग ध्यान से सुन लें। यह क्लास पिछले दिनों में आज तक लिए गए सभी लेक्चर्स का रिवीजन क्लास है, लेक्चर नंबर वन से लेकर लेक्चर नंबर थर्टी सिक्स, जिस जिससे यदि आप फुल डिटेल्स और एक्सप्लेनेशन समझना चाहते हैं तो क्वेश्चंस के साथ-साथ समझने के लिए लेक्चर नंबर भी आज आपको बताए जाएंगे। कृपया हमारा आपको सजेशन है कि टॉपिक्स को पूरी जानकारी से लर्न करें और उसके लिए रेगुलर क्लासेस का हिस्सा बने। और यदि आप रिपीटर हैं तो आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में यूट्यूब क्लास के साथ अचीवर बैच की क्लासेस आपके लिए सबसे ज़्यादा कारगर साबित होगी। आप हमारी सलाह से ही चलें और बिना किसी सवाल के वो करें जो हम आपको कह रहे हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। क्लास के अंत में आपके लिए विशेष अनाउंसमेंट है जो आपकी एग्जाम तैयारी में हर पल आपको आगे बढ़ने में मदद करेगा। Thanks for coming everyone on India's one of the best international education platform VOOGLY MCI Education. My dear student, मैंने हमेशा से कहा है कि सिर्फ आपके जीवन में एक ही व्यक्ति ऐसा होता है जो आपकी दिशा और आपकी दशा दोनों को बदल के रख देता है, और वो होता है आपका एक सही गुरु का चयन, आपका निर्णय। यदि अगर आपने अपने निर्णय सही ले लिए और सही डिसीजन सही समय पे ले लिया जाए और आपको मार्गदर्शन करने के लिए एक सही गुरु अगर आपके जीवन में आ गया तो वो गुरु एक ऐसा चमत्कार कर देगा जिससे कि आपकी जिंदगी में जो आप सोच रहे थे कि ये कितना कठिन है, मुझे कैसे हासिल होगा, वो बड़ी आसानी से आपको वहां पहुंचा देता है।
मेरे साथियों, हम जो गलती करते हैं वो ये होती है कि हम सही चीज़ों का चयन नहीं कर पाते हैं कि हमें किस तरह की क्लासेस पढ़ना है, किस तरह का कंटेंट पढ़ना है। आपका चयन ही आपके जीवन की सफलता का सबसे बड़ा मुख्य आधार होता है और यदि सही चीज़ों का चयन करना, एक अच्छा ऑब्जर्वेशन करना आपने सीख लिया है तो आप सक्सेस के बहुत नज़दीक हैं। आप किसी भी दिन सक्सेस हो सकते हैं। हिम्मत नहीं हारनी है और निरंतर अपनी इन छोटी-छोटी स्किल्स जैसे कि एक अच्छा ऑब्जर्वेशन, एक अच्छा नोट्स बनाने का तरीका, शॉर्ट नोट्स तैयार करने का तरीका, क्वेश्चंस को लर्न करने के लिए क्यूरियोसिटी, क्वेश्चन को पढ़ते वक्त उसको समय देना, उस क्वेश्चन को पूरे कॉन्सेप्चुअल तरीके से लर्न करना, यही वो छोटे-छोटे स्किल्स हैं मेरे साथियों जो हम लोगों को आगे बढ़ाएँगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सबको जो बातें आज मैंने कही है उन बातों से आपके जीवन के अंदर, आपकी तैयारी के अंदर, आपकी सक्सेस के अंदर एक छोटा सा हिस्सा sahu sir का भी होगा और sahu sir डेफिनेटली आपके जीवन में कुछ ऐसा करके दिखा देंगे जो मेरे साथियों, मेरे सभी प्रोफेशन के हीरोज और हीरोइंस, बब्बर शेरों और बब्बर शेरनियों की जिंदगी को बदल के रख देगा। तो चलिए, आपका आशीर्वाद रहा तो आज मैं ये पूरी क्लास को कंप्लीट करवा के ही दम लूँगा। आप सब मुझे आज्ञा दें कि सर अब सेशन शुरू करें। Yes, thank you so much. देखिए मेरे साथियों, <clears throat> हमारा शुरुआत से ही वापस स्टार्टिंग कर रहा हूं। सबसे पहले लेक्चर नंबर वन से हम बातें शुरू करेंगे कि लेक्चर वन में हमने क्या किया था, लेक्चर टू में क्या किया। हर क्वेश्चन से पहले ये लिखा होगा, उसके ऊपर भी ये लिखा होगा कि वो कौन से लेक्चर का क्वेश्चन है। तो सबसे पहला क्वेश्चन हम लोगों के पास है मेरे साथियों, क्वेश्चन नंबर 43, 443 से हमने हमारी शुरुआत की थी और यूनिट का नाम था hemato oncology. You know everyone. पहला क्वेश्चन था कि the nurse is reviewing the laboratory result, lab result आप रिव्यू कर रहे हैं of a client diagnosed with the multiple myeloma. Multiple myeloma, आप में से जिस जिसको भी आंसर आते हैं वो आंसर देने में बिल्कुल फुर्ती रखना। जिन्होंने लर्न किया हुआ है और जिनको पूरा पता है कि किस तरह से आंसर निकल के आ रहा है वो बिल्कुल स्पीड से आंसर देते रहना।
तो कहा था which would the nurse expect to note specially in this disorder. <clears throat> अब हम जानते हैं कि मल्टीपल माइलोमा प्लाज्मा सेल की वजह से होने वाली प्रॉब्लम है और प्लाज्मा सेल माइग्रेट होकर के बोन में चली जाती है और बोन के अंदर ट्यूमर का फॉर्मेशन कर लेती है और इसलिए बोन के अंदर से कैल्शियम जो है वो एक्सक्रीट हो जाता है और कैल्शियम एक्सक्रीट होके ब्लड में आ जाता है। कहाँ आ जाता है? ब्लड में आ जाता है और इसलिए हमें पेशेंट के लैब रिजल्ट में हाइपर कैल्सीमिया देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? हाइपर कैल्सीमिया। तो option number one is the correct answer in this question. Next question हमारा था question number triple four, nurse is creating a plan of care for client with the multiple myeloma and includes which priority intervention. तो जब कभी भी हम ऐसा कहते हैं कि बोन के अंदर से डीमिनरलाइजेशन हो जाता है कैल्शियम निकलने की वजह से, बोन से कैल्शियम निकलते ही डीमिनरलाइजेशन होता है और डीमिनरलाइजेशन होने की वजह से बोन की सरफेस पर ऑस्टियोपोरोसिस डेवलप हो जाता है और ऑस्टियोपोरोसिस डेवलप होने की वजह से मेरे साथियों हम जानते हैं बोन का स्किन, बोन का सरफेस फ्रेजाइल हो जाता है और फ्रेजाइल होते ही पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर की संभावना बढ़ जाती है। तो पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर की संभावना बढ़ते ही, पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर की संभावनाएँ बढ़ते ही और मेरे साथियों सेफ्टी आपका सबसे पहला प्रायोरिटी बन जाता है। तो आपको क्या करना है सेफ्टी के केस में, और ये कैल्शियम जो बढ़ा हुआ है, कैल्शियम क्या कर सकता है मेरे दोस्तों, जैसे ही डीमिनरलाइजेशन होगा कैल्शियम ब्लड के अंदर आता है, कहाँ आता है? ब्लड में। और यदि अगर इस कैल्शियम को एक्सक्रीट नहीं किया गया तो ये स्टोन्स का फॉर्मेशन कर देगा, जैसे गॉल स्टोन, रीनल स्टोन। इसलिए आपकी जिम्मेदारी बनती है कि इसको फ्लूइड एनकरेज कर दीजिएगा, फ्लूइड का लेवल बढ़ा दीजिएगा। Do you understand everyone? Next question हमारे पास है मेरे साथियों क्वेश्चन नंबर 444 क्या कह रहा है? When caring for a client with the internal radiation implant, यहां पर ध्यान देंगे इम्प्लांट का क्वेश्चन है। The nurse should observe which principles, आपको क्या प्रिंसिपल्स ध्यान देना चाहिए जब भी कभी रेडिएशन इम्प्लांट किसी को किया जाए तो मेरे साथियों हमेशा डोसीमीटर फिल्म का, लेड एप्रोन का यूज करना चाहिए। डोसीमीटर फिल्म और लेड एप्रोन का यूज करना चाहिए। और जो महिला है प्रेग्नेंट है या जो बच्चों की उम्र 16 साल से कम है उनको रेडिएशन एक्सपोजर से बचाना चाहिए। तो यही एक सेफ्टी होती है जब कभी भी इंटरनल रेडिएशन इम्प्लांट हम लोग करते हैं। तो पहला, limiting the time with the client 1 hour per shift, ऐसा कोई बाउंडेशन नहीं रखा जाता है। Keep the pregnant women out of the client room, बिल्कुल करेक्ट बात है। Place the client in a private room with a private bath, बिल्कुल करेक्ट बात है। इसके bathing equipment, bath linen, और टावल वगैरह ये सब कुछ प्राइवेट होना चाहिए। Wearing a lead shield when providing the direct client care, बिल्कुल ये हमेशा आपको याद रखना है कि जब भी आप किसी भी क्लाइंट को डायरेक्ट केयर देने जाएँगे और उसको रेडिएशन इम्प्लांट किया हुआ है तो आपको हमेशा लेड शील्ड का प्रयोग करना है। Remove the dosimeter film badge when entering, dosimeter film badge pen पहन करके जाना होता है, रिमूव करके नहीं। Allow the individual younger than 16 year, 16 साल से कम साल के इंडिविजुअल्स को अलाउ नहीं करना होता है और प्रेग्नेंट वुमेन को भी अलाउ नहीं करना होता है। और मेरे दोस्त, एक क्लाइंट के रूम में मैक्सिमम आप 30 मिनट से ज्यादा ना रुकें, वरना आपकी बॉडी के ऊपर रेडिएशन का इफेक्ट आना शुरू हो जाएगा। Do you understand everyone? Clear है? तो हमारे यहाँ पर करेक्ट ऑप्शंस केवल मात्र option number 2, 3 and 4, these was the correct answers. ये हमारे पास है डोसीमीटर, और डोसीमीटर रेडिएशन मेजरमेंट के काम आता है। Question number 446, while giving the care to the client with internal cervical radiation implant, the nurse find the implant in the bed. Bed के अंदर मिला आपको वो गिरा हुआ, client should take which initial action. आपको बताना है कि यदि अगर किसी भी क्लाइंट को कभी भी रेडिएशन इम्प्लांट किया गया हो, सर्वाइकल इम्प्लांट हमने किया हुआ है और जब हम गए पेशेंट केयर देने के लिए तो हमने देखा कि ये रेडिएशन इम्प्लांट जो है सर्विक्स से निकल करके बेड पे पड़ा हुआ है, तो जो आपका रेडिएशन होता है ये रेडिएशन सिर्फ और सिर्फ सेफली रह सकता है किसके अंदर, लेड कंटेनर के अंदर। तो आपको लॉन्ग फोर्सेप से इसे पकड़ करके और एज सुन एज पॉसिबल बेटा पिकअप करना है और पिकअप करके लॉन्ग हैंडल फोर्सेप की मदद से इसको लेड कंटेनर के अंदर डालना है, वरना ये पेशेंट को भी नुकसान करेगा और ये आने जाने वालों को भी नुकसान करने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास था question number 447, nurse should plan to implement which intervention. आपको बताना है intervention in the care of a client experiencing the neutropenia. Neutropenia यदि सेल कम होगी है न्यूट्रोफिल तो कीमोथेरेपी की वजह से, क्योंकि आप <coughs> और हम जानते हैं कि कीमो क्या करता है बेटा, कीमो बोन मेरो का डिप्रेशन करता है और बोन मेरो डिप्रेशन होते ही ब्लड सेल्स के काउंट कम हो जाते हैं, यानी कि पैनसाइटोपेनिया हो जाता है। और पैनसाइटोपेनिया उसके अंदर स्पेशली हमसे क्वेश्चन पूछा, pancytopenia means all blood cells की कमी, स्पेशल क्वेश्चन पूछा है हमसे न्यूट्रोफिल कम हो जाना। न्यूट्रोफिल कम हो जाना तो याद रखना न्यूट्रोफिल्स कम हो जाने से यानी कि पेशेंट को इन्फेक्शन की संभावनाएँ बढ़ जाएगी।
इन्फेक्शन की संभावनाएं बढ़ जाने के केस में हम पेशेंट को इन्फेक्शन प्रिवेंटिव मेजर्स सिखाएंगे, इन्फेक्शन प्रिवेंटिव मेजर्स के बारे में टीच करेंगे, इंटरवेंशन सिखाएंगे। तो इन्फेक्शन से प्रिवेंशन के लिए बेस्ट मेजर जो भी होगा वही आपका आंसर इस क्वेश्चन के अंदर होने वाला है। तो सबसे ज्यादा इफेक्टिव, देखिए यहां पर आंसर तो ये भी सही हो सकता था कि restrict the all visitor, answer ये भी सही हो सकता था, लेकिन हम जानते हैं मेडिकल साइंस के अंदर, मेडिकल साइंस में जब हम वर्क करते हैं तो हमें इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि इन्फेक्शन प्रिवेंशन का सबसे बेस्ट बेस्ट और इफेक्टिव मेजर होता है hand hygiene. That is a very important और compulsory measure in when you are practicing in the medical profession. Do you understand everyone guys? तो ये भी आंसर हो सकता था, फ्लूइड इंटेक नहीं हो सकता, teach the client family about need for the hand hygiene, that is a very important, और insert an indwelling urinary catheter to prevent the skin breakdown, that is not necessity. So the correct option, correct choice in this question is option number 3. Now see the next question number 444, 448. Home health care nurse is caring for a client with the cancer who complain of acute pain. The most appropriate determination of the client pain should include which assessment? Cancer का पेशेंट है और उसको पेन हो रहा है, तो आपसे ये कहा जा रहा है कि आप इस पेन को डिटरमाइन करने में सबसे ज्यादा प्रेफरेंस क्या देंगे, किसे देंगे। तो जब कभी भी किसी क्लाइंट को पेन हो रहा है, यानी कि पेन एक सब्जेक्टिव सिम्टम है, तो आपको असेस करने का तरीका भी सब्जेक्टिव ही काम में लेना चाहिए। यानी जिसको वो पेन, पेन एक सब्जेक्टिव है, यानी क्लाइंट खुद फील कर सकता है। तो जब कभी भी ऐसा ऑब्जर्वेशन करने का मौका आता है तो आपको उस पेशेंट के साथ सब्जेक्टिव मेथड ही यूज करना चाहिए। तो रेटिंग स्केल एक सबसे बेस्ट मेथड होता है पेन को असेस करने का। Do you understand guys? Non verbal तरीका को क्यूज, क्यूज वगैरह से आपको असेसमेंट नहीं करना है। Nurse impression of client pain नहीं, Nurses के इंप्रेशन से बात नहीं बनेगी। Pain relief after appropriate nursing intervention ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, पेन ठीक नहीं हो सकता। तो correct choice is only the option number 1. Guys, now the next question number 449. Nurse is caring for a client who is the post-operative, post-operative patient है following a pelvic extraction. Extraction, pelvic extraction में पूरे पेल्विस को, ऑर्गन्स को रिमूव कर दिया जाता है और आपको पता है and the surgeon changes the client diet from NPO, nothing by mouth, status to clear liquid. Surgery के बाद आपने एनपीओ से इसको क्लियर लिक्विड डाइट शुरू कर दिया है।
The nurse should check which priority item before administering the diet. <coughs> जब कभी भी आप किसी को <coughs> एनपीओ से, एनपीओ से उसको क्लियर लिक्विड डाइट पे लेके आते हो तो मेरे दोस्तों ऐसी परिस्थिति में हमें हमेशा ध्यान रखना है कि एनपीओ से जब कभी भी किसी को क्लियर लिक्विड डाइट पे या सॉलिड या सेमी सॉलिड डाइट पे लाया जाता है तो सबसे पहले हमें उसके बॉवेल साउंड्स रिटर्न हुए या नहीं हुए इस बात को कंफर्म करना होगा और उसे कंफर्म करने के बाद ही हम उसे कुछ फूड या फ्लूइड ओरल रूट से ऑफर कर सकते हैं। यदि आपने सावधानी रखे बिना ही उसे खाने पीने के लिए कुछ ऑफर कर दिया, फूड या फ्लूइड्स दे दिया, तो उससे उसको एयरवे में एस्पिरेट हो सकता है और आपके पेशेंट को तकलीफ हो सकती है, न्यूमोनिया डेवलप हो सकता है, इन्फेक्शन डेवलप हो सकता है। तो before just giving any food and fluid items after just after the surgery, when the client returning from NPO to the, uh, clear liquid diet, your responsibility is to that confirm the bowel sounds, returning of the bowel sounds. So guys, option number 1 is the most accurate option in this question. Now the question number 450. A client is admitted to the hospital with the suspected diagnosis of the Hodgkin's disease, or you know that Hodgkin's disease, which assessment finding would the nurse expect to specifically in the client? You know that कि Hodgkin's disease क्या होता है? Hodgkin's disease होता है मेरे साथियों, आप सब समझते हैं, लिम्फ नोड्स के अंदर पेनलेस एनलार्जमेंट हो जाना। तो painless enlargement of lymph node, painless enlargement of lymph node, that is called Hodgkin's disease. और हमें दिया हुआ है ऑप्शन नंबर 4 के अंदर painless enlargement of the lymph node. Do you understand everyone? Crystal clear है यहां तक? हमारा शुरू हो गया है लेक्चर नंबर 2। क्या इस स्पीड से किसी को कोई तकलीफ? एक लेक्चर में करवा चुका हूं और करीब एक लेक्चर करवाने में मुझे 5 से 7 मिनट का समय लगा है। क्या इस स्पीड से किसी को कोई तकलीफ? Everyone satisfied? Very good, excellent, बहुत अच्छा। देखिएगा लेक्चर नंबर 2 के अंदर, सुपर लेक्चर नंबर 2 के अंदर हमने क्वेश्चन नंबर 451 किया। ड्यूरिंग द एडमिशन असेसमेंट आप कर रहे हैं of a client with the advance ovarian cancer. अब आपको पता है कि ओवेरियन कैंसर जो होता है ये मैक्सिमम केसेस में असिम्प्टोमेटिक रहता है और काफी सीवियर बढ़ जाता है, तब जाके पेशेंट को पता चलता है।
Then the nurse recognise which manifestation as typical of the disease. Typical का मीन्स बताना है आपको कौन सा क्लिनिकल फीचर इसका विशिष्ट क्लिनिकल फीचर होता है, विशेष क्लिनिकल फीचर होता है ओवेरियन कैंसर का। तो मेरे साथियों, ओवेरियन कैंसर की वजह से पेशेंट को एब्डोमिनल एरिया में डिस्टेंशन देखने को मिलेगा। तो जिस किसी को भी ओवेरियन कैंसर होता है क्लाइंट को, हल्का सा ओवेरी जो होता है वो फूल जाता है और ओवेरी फूल जाने से आपको ये देखने को मिलेगा कि उसका एब्डोमिनल जो गिर्थ है वो हल्का डिस्टेंड हो जाएगा, यानी कि फोर्थ ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा question number 452, caring for a client with the lungs cancer. Lungs cancer के केस में बोन के अंदर मेटास्टेसिस हो चुका है। आपसे कह रहा हूं what sign and symptom would the nurse recognize as indication of the possible oncological emergency। मेरे साथियों, आपको ये सिखाया, ये मैंने देखा, मेरी बात एक और बात सुनो, मैं यहाँ पर थोड़ा सा आप लोगों को पिछले जो मैंने जितने क्लासेस पढ़ाए हैं पिछले दिनों में, वहां पर मैंने स्टूडेंट्स के अंदर एक बात नोटिस की है। एक बात क्या नोटिस की है ये समझने की कोशिश करना, और उसको डाउट को मैं आज ले रहा हूं, उस डाउट को आज मैं डिटेल में डिस्कस करना चाह रहा हूं ताकि किसी को भी वो डाउट ना हो। आप में से भी हो सकता है वो डाउट आपके अंदर भी चल रहा हो। मैंने आपको दो क्वेश्चंस करवाए थे, एक ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसीज का, एक ट्यूमर लाइसिस सिंड्रोम का और एक मल्टीपल माइलोमा का। मैं यहां पर तीनों टॉपिक्स को एक साथ लिखता हूं, ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसीज, और आपने क्या गलती की थी और किस तरह से आप उसमें डाउट में आ गए थे ये भी मैं बताऊंगा। Oncological emergencies, do you understand. दूसरा मैंने यहां पर एक टॉपिक पढ़ाया था ट्यूमर लाइसिस सिंड्रोम, और तीसरा यहां पर एक टॉपिक पढ़ाया था मैंने मल्टीपल माइलोमा। क्या पढ़ाया था? Multiple myeloma. अब आपको मैंने कहा कि जैसे ही ट्यूमर लाइसिस सिंड्रोम और मल्टीपल माइलोमा दोनों में आप चेक करेंगे तो आपको कंफ्यूजन हो गया था, और आप लोगों में से कई लोग बिल्कुल क्लास को समझने के बावजूद भी नहीं समझ पा रहे थे। मुझे बार-बार वो एक ही डाउट भेजा जा रहा था कि सर ऐसा कैसे हुआ। ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसीज के अंदर हाइपरकैल्सीमिया एक ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसी होता है। क्या होता है साथियों? हाइपरकैल्सीमिया एक ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसी होता है जो मल्टीपल माइलोमा के अंदर डेवलप होता है। Do you understand? Sepsis भी एक ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसी होता है। ट्यूमर लाइसिस सिंड्रोम भी एक ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसी होता है।
डीआईसी भी डिसेमिनेटेड इंट्रावेस्कुलर कोगुलेशन होना, ये भी एक ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसी होता है। एसआईएडीएच ये भी एक ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसी होता है। यहां पर मैंने कहा कि कीमोथेरेपी जब किसी को दिया जाता है तो ट्यूमर्स का बहुत ही रैपिडली ब्रेकडाउन होता है और ट्यूमर का ब्रेकडाउन होता है तो उस कंडीशन में यहां पर हाइपर फॉस्फेटेमिया हो जाता है। बोन्स सेल्स के अंदर से हाइपर फॉस्फेटेमिया हो जाता है, फॉस्फेट बाहर निकलता है और मेरे साथियों जब भी फॉस्फेट बढ़ेगा तो ये कैल्शियम को घटा देगा, यानी कि हाइपोकैल्सीमिया हो जाता है। क्या हो जाता है? हाइपोकैल्सीमिया हो जाता है। और यहाँ पर बोन का डिस्ट्रक्शन होता है, बोन के इंटरनल मिनरल्स जो हैं वो रिलीज हो जाते हैं और ब्लड में आ जाते हैं, यानी बोन मिनरल्स रिलीज होते ही पेशेंट के ब्लड का कैल्शियम लेवल बढ़ जाता है। तो अब आप में से जिनके अंदर थोड़ा कम माइंड था वो लोग ये नहीं समझ पाए कि सर आपने यहाँ पर तो हाइपोकैल्सीमिया पढ़ा दिया और यहाँ पर आपने हाइपरकैल्सीमिया पढ़ा दिया, दोनों ही क्वेश्चन ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसीज के हैं। तो उन्होंने मेरे पास इस तरह के बार-बार डाउट्स सेंड किए और वो कंफ्यूज हो गए। क्यों कंफ्यूज हो गए? भैया मैंने कहा कि देखिएगा ये हाइपरकैल्सीमिया एक ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसी है, लेकिन हाइपोकैल्सीमिया एक ट्यूमर लाइसिस सिंड्रोम के अंदर आने वाला क्लिनिकल फीचर है। Do you understand everyone? तो इन दोनों क्वेश्चंस में बच्चों को बड़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही थी, बार-बार डाउट आ रहा था। आज मौका मिला तो अब शेयर हो गया है। तो अब आज के बाद कभी किसी को कोई तकलीफ नहीं होगी ना, और क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारे लिए एक-एक क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण होता है एग्जाम के अंदर, और आपको अपनी बेसिक्स पे अच्छे से नॉलेज पे कॉन्सेप्ट क्लियर करने पे बहुत काम करना है, तब ही जाकर के कुछ अच्छा संभव हो पाएगा इन फ्यूचर। हम लोग जो प्रयास कर रहे हैं इससे जाकर के हम लोगों को फायदा मिलेगा। तो बिल्कुल क्लियर हो गया है सब लोगों को अब कि किस तरीके से हाइपरकैल्सीमिया आंसर कब आता है, हाइपोकैल्सीमिया आंसर कब आता है, हाइपरफॉस्फेटेमिया कब आंसर आता है, क्योंकि आप जानते हैं कि फॉस्फेट जब कभी भी बढ़ता है मेरे साथियों तो कैल्शियम घटता है। दोनों ही एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं और इसलिए कीमोथेरेपी में या ट्यूमर लाइसिस सिंड्रोम में फॉस्फेट बढ़ने की वजह से, क्योंकि सेल डिस्ट्रक्शन बढ़ता है, कैल्शियम घट जाएगा। फॉस्फेट किसको घटा देगा? कैल्शियम को। और जबकि यहां पर मैं कहूं मल्टीपल माइलोमा में बोन मिनरल्स रिलीज हो गए हैं ब्लड के अंदर और इसलिए कैल्शियम लेवल बढ़ गया था, इसलिए सेफ्टी आपकी इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी रही है यहां पर, और फ्लूइड यहां पर एक इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी रहा है। ये सब हम लोगों को ध्यान देना है और ये एक इंपॉर्टेंट इमरजेंसी डेवलप हो जाती है कैंसर के पेशेंट्स में, और स्पेशली उन पेशेंट्स में जिनमें बोन्स के अंदर कैंसर होता है, यानी मल्टीपल माइलोमा होता है, और इसलिए हमने हाइपरकैल्सीमिया को यहाँ पर ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसी के अंदर शामिल किया है। Do you understand everyone? तो क्वेश्चन क्या था कि कौन-कौन सी ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसीज होती हैं, ये हमारा क्वेश्चन था। तो मेरे साथियों सबसे पहला facial oedema in the morning, बिल्कुल करेक्ट बात है। अगर लंग्स के अंदर ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसी डेवलप हो जाती है, लंग्स में मेटास्टेसिस हो जाता है, तो उसका superior vena cava syndrome block हो जाएगा और इसे कहा जाता है SVC, superior vena cava syndrome, जो एक ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसी होता है। दूसरा वेट लॉस कोई ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसी नहीं होती है। सीरम कैल्शियम लेवल 12 mg पर डीएल जो कि हाइपर कैल्सीमिया को इंडिकेट करता है। इसी क्वेश्चन में सबसे ज्यादा कंफ्यूज हो रहे थे स्टूडेंट तो कि यहाँ पर सर ने कह दिया हाइपर कैल्सीमिया और आगे ट्यूमर लाइसिस सिंड्रोम का क्वेश्चन आएगा, उसमें सर ने कह दिया हाइपोकैल्सीमिया। उनने सोचा कि सर को पता हो सकता है नॉलेज ना हो, सर के माइंड से स्किप हो गया हो या फिर, तो मेरे बच्चों याद रखना, टीचर जब आपको पढ़ाने आ रहा है तो वो बहुत परफेक्शन के साथ पढ़ा रहा है, क्योंकि उसको ये एहसास है कि एक एक छोटी छोटी बात भी स्टूडेंट्स के लिए बहुत वैल्यू रखती है और अगर उसको गलत सिखा दिया टीचर ने तो वो कहीं ना कहीं पाप कर रहा है, गुनाह कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि वो स्टूडेंट का कैरियर निर्धारित होगा उस क्लास के माध्यम से। जैसे मैंने कहा आपसे कि जब मैं NORCET का पेपर सोल्व करवा रहा था, ओल्ड पेपर आप लोगों ने नहीं किया हो तो कर लेना, उसमें आपको क्वेश्चंस का पैटर्न बिल्कुल डिट्टो मिलेगा, एनक्लेक्स का पैटर्न। तो मैंने अभी 4-5 दिन पहले ही आपको एक पेपर सोल्व करवाए थे, जो क्वेश्चन आउट हुए थे ना NORCET में, बिल्कुल ओरिजिनल वाले क्वेश्चन, वो मैंने सोल्व करवाए थे। तो वहां मुझे एक क्वेश्चन नहीं आ रहा था कम्युनिटी का, तो मैंने आप लोगों से हेल्प मांगी कि कम्युनिटी का ये क्वेश्चन कैसे सोल्व होगा, तो आप में से ही किसी बच्चे ने मुझे सोल्यूशन दिया था, तब जाके मैंने अगले दिन उस क्वेश्चन को सोल्व करवाया। लेकिन मैंने ऐसे नहीं कहा कि नहीं यार मेरे को यहाँ पे अपनी इमेज बनानी, मेरे को यहाँ इज्जत नहीं बनानी है बेटा, मैं अपनी इमेज बनाने के लिए काम नहीं कर रहा हूँ। इमेज इज्जत बहुत पीछे है, सबसे पहले है स्टूडेंट का कैरियर। वो अगर यहाँ पर एक गुरु के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है उसके छात्र का कैरियर, बाद की बातें होती है सब कुछ। क्लियर हो गया है बेटा? नेक्स्ट हमारे पास ऑप्शन होगा सीरम सोडियम लेवल, ये कोई ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसी नहीं है। Serum potassium level 3.4, 3.4 normal level है पोटेशियम का, क्योंकि पोटेशियम का नॉर्मल लेवल कल की क्लास में भी हमने आपको पढ़ाया था, इतना नॉर्मल माना जाता है, तो ये भी नहीं है। नमनेस और tingling in the lower extremities, बिल्कुल ये इंडिकेट कर रहा है बेटा स्पाइनल कॉर्ड कंप्रेशन को, स्पाइनल कॉर्ड कंप्रेशन को। तो आपको यहाँ पर पता है कि ये दोनों भी ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसीज होती हैं, जैसे spinal cord compression, hypercalcaemia, superior vena cava syndrome, DIC, ये सब चीजें। तो करेक्ट ऑप्शंस मिले हैं आपको सिर्फ option number 1, option number 3 और ऑप्शन नंबर 6। बिल्कुल क्लियर हो गया है सब लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास था मेरे दोस्तों question number 453। Client who has been reviewing the radiation therapy और फॉर द ब्लडर कैंसर और the tell the nurse if feel as she is voiding through the vagina. अगर ये पेशेंट को रेडिएशन थेरेपी दिया, इसे ब्लैडर कैंसर था और अब ये कह रहा है कि इसको जो वॉइडिंग आ रहा है, यूरिन पास कर रहा है, वो वेजाइना से हो रहा है। The nurse interpret that the client may experiencing which condition. तो रेडिएशन थेरेपी के बाद और इस कैंसर के कारण इसकी जो, अ, वेजाइनल और ब्लैडर का वॉल था काफी वीक हो गया है और इस वजह से दोनों कनेक्ट हो गए हैं आपस में, और कनेक्ट हो जाने को हम कहते हैं फिस्टुला, और ब्लैडर का वेजाइना के साथ कनेक्ट हो जाना वेसिको वेजाइनल फिस्टुला कहलाता है। क्या कहलाता है? वेसिको वेजाइनल फिस्टुला। तो ऑप्शन नंबर 2 के अंदर आपको दे रखा है कि यहाँ पर क्या डेवलप हो चुका है, वेसिको वेजाइनल फिस्टुला डेवलप हो गया है, यानी ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट आंसर होगा। Question number 454, nurse is instructing a client performing the testicular self examination और the nurse should provide the client which information about the procedure. आपको पता है कि चाहे ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन हो या टेस्टिकुलर सेल्फ एग्जामिनेशन हो, हमेशा इसको बाथिंग के टाइम ही परफॉर्म किया जाना चाहिए। अगर फीमेल में बीएससी की बात करें तो मेंस्ट्रुअल फेज जैसे ही कंप्लीट होता है उसके बाद इसे परफॉर्म किया जाना चाहिए। बाथिंग का टाइम यानी शावर टाइम सबसे सूटेबल टाइम होता है टेस्टिकुलर सेल्फ एग्जामिनेशन, और जो हमें दे रखा है ऑप्शन 2 के अंदर that the best time for examination is after shower, bathroom के अंदर। Second option is the correct choice. Next question हमारा पूछा गया था, nurse is conducting a history और monitoring the laboratory value on a client with the multiple myeloma. What assessment finding should the nurse expect to not select all that apply. आपको मल्टीपल माइलोमा अभी मैंने थोड़ी देर पहले पढ़ाया था कि क्या-क्या होता है। बोन के अंदर ट्यूमर्स बन जाते हैं और बोन में ट्यूमर बनते ही कैल्शियम का रिलीज हो जाता है, यानी बोन के अंदर क्या हो जाता है, डीमिनरलाइजेशन हो जाता है, और डीमिनरलाइजेशन होने से <coughs> बोन की सरफेस पर फ्रेजाइल सरफेस हो जाती है और फ्रेजाइल सरफेस के कारण ऑस्टियोपोरोसिस डेवलप हो जाता है, पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर की संभावना बढ़ जाती है, और इसलिए हमने कहा था कि सेफ्टी यहाँ पर मैटर करेगा। दूसरा मैंने कहा कैल्शियम रिलीज होते ही हाइपर कैल्सीमिया हो जाता है, ब्लड स्ट्रीम में कैल्शियम का लेवल बढ़ जाता है और इसलिए ये कैल्शियम स्टोन करने की पॉसिबिलिटी बढ़ा देता है और इसलिए हमने फ्लूइड इंटेक को बढ़ा दिया था। तो अब मैच कर लीजिएगा, पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर इसका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होने वाला है। Urinalysis positive for the Bence Jones protein, बिल्कुल इसका एक ट्यूमर मार्कर होता है ये मल्टीपल माइलोमा का। हीमोग्लोबिन लेवल इतना ये नहीं होगा कभी भी इसके अंदर। कैल्शियम लेवल 8.6 कम आ रहा है, 9 टू 11 होता है नॉर्मल। हाइपोकैल्सीमिया नहीं होता है, हाइपर होता है मल्टीपल माइलोमा में। Serum creatinine level 2.0 milligram per decilitre, क्योंकि ये क्या कर रहा है बेटा, ये जैसे जैसे किडनी के अंदर कैल्शियम जो है इफेक्ट करेगा, किडनी को अफेक्ट करेगा, किडनी अफेक्ट करने के कारण किडनी कैल्शियम सीरम क्रेटिनिन को रिमूव नहीं कर पाएगा और पेशेंट का सीरम क्रेटिनिन लेवल धीरे धीरे बढ़ने लग जाएगा, जो नॉर्मल 1.3 के आसपास रहना चाहिए, ये अभी 2 पॉइंट पहुंच चुका है। यानी कि करेक्ट ऑप्शंस हमारे सिर्फ इस क्वेश्चन के अंदर ऑप्शन नंबर 2, ऑप्शन नंबर 1 और ऑप्शन नंबर 5। बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा था, A gastrectomy is performed on a client with the gastric cancer. In the immediate post-operative period, the nurse note bloody drainage from the nasogastric tube. तो ब्लडी ड्रेनेज आ रहा है तो कोई भी सर्जरी के बाद जो ड्रेनेज सिस्टम लगाया जाता है इनिशियली उसके अंदर ब्लडी ड्रेनेज होना बहुत कॉमन बात है और होता ही है, ये एक एक्सपेक्टेड फाइंडिंग होती है, क्योंकि सर्जरी में जो इंसीजन किया गया है उसमें जो ब्लड इकट्ठा हुआ है उसी ब्लड को तो हम बाहर निकालना चाहते हैं, इसलिए इनिशियली ब्लडी ड्रेनेज हर सर्जरी के अंदर आता ही आता है, उसमें टेंशन लेने की बात नहीं है। तो यहाँ पर भी क्वेश्चन ऐसा ही कह रहा है कि गैस्ट्रेक्टॉमी परफॉर्म किया गया और गैस्ट्रिक कैंसर का पेशेंट था, आपको इमीडिएट यानी इनिशियली आपने देखा पोस्ट ऑपरेटिवली कि ब्लडी ड्रेनेज आ रहा है एनजी ट्यूब से। The nurse should the nurse should take which most appropriate action. बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहा है ये क्वेश्चन आपको कि आप initially just after most appropriate क्या एक्शन लेंगे, तो आपको कह देना था कि सर हम sahu sir से पढ़े हुए हैं, हम ऐसी गलती नहीं करेंगे, हम कोई एक्शन नहीं लेंगे, क्योंकि सर ने साफ-साफ सिखा रखा है कि कोई भी सर्जरी के बाद जो ड्रेनेज लगता है उसमें इनिशियली ब्लडी ड्रेनेज ही आता है, टेंशन वाली बात नहीं है। तो हमारे पास हम सिर्फ क्या करेंगे, कंटिन्यू मॉनिटर द ड्रेनेज और कुछ भी नहीं करेंगे। थर्ड ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। आप लोगों को जिसको भी आंसर आता है बिल्कुल रैपिडली आंसर लिख दिया करो, तुरंत आंसर लिख दिया करो। अगर आप आंसर जानते हैं तो आपको सबसे पहले आंसर लिखना है, फिर मैं आपको सोल्व करवाऊंगा। ठीक है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास था क्वेश्चन नंबर 457, नर्स इज टीचिंग, आप टीचिंग कर रहे हैं क्लाइंट को about the risk factor, risk factors के बारे में, किससे रिलेटेड, कोलोरेक्टल कैंसर से related. The nurse, the nurse determine that the further teaching is necessary, कौन सी बात पर आपको वापस फर्दर टीचिंग करना पड़ेगा related to the colorectal cancer if the client identify which item as associated risk factor. कौन सी बात अगर पेशेंट ये कह देता है कि ऐसी बात करता है तो आप उस पे वापस से इसको टीचिंग करेंगे। तो यहाँ पर कह रहा है कि एज यंगर देन 50 ईयर से पहले कोलोरेक्टल होता है, तो नहीं मेरे साथियों, 50 साल की एज के बाद कोलोरेक्टल कैंसर की संभावनाएँ बढ़ती है, ना कि 50 साल से पहले। तो पहला ही ऑप्शन इसने गलत बोल दिया है। History of colorectal polyp, colorectal polyp है तो कोलोरेक्टल कैंसर में हो सकता है कन्वर्ट, फैमिली हिस्ट्री से हो सकता है, क्रोनिक इन्फ्लामेटरी डिजीज जो है बॉवेल की उससे हो सकता है। तो करेक्ट ऑप्शन आ जाता है ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट क्वेश्चन था 458, जवाब आते ही लिख दिया करो। Nurse is assessing the perineal wound in a client who has return from the operating room. Operating room से रिटर्न हुआ और आपने देखा perineal wound following an abdominal perineal resection, और नोट दैट सेरोसैंग्विनस ड्रेनेज इससे आ रहा है from the wound. Which nursing intervention is most appropriate? फिर से आपको बेवकूफ बनाने की कोशिश की जा रही है। सीरोसैंग्विनस ड्रेनेज आ रहा है वुंड से, तो मेरे दोस्तों आपको इस पेशेंट के केस में क्या करना है, you know that कि serosanguinous drainages are the normal findings. So ऐसे केस में आपको कुछ भी नहीं करना है, अपनी ड्रेसिंग चेंज करो बस और मस्त रहो, एंजॉय करो। पेशेंट को भी बोलो कि हैप्पी, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। क्वेश्चन नंबर 459 था, नर्स इज असेसिंग, क्या कर रहे हो आप? असेसिंग कर रहे हो कोलोस्टोमी को of a client who had the abdominal perineal resection. Abdominal perineal resection हुआ, बॉल ट्यूमर इसे था। Which assessment finding indicate that the colostomy is beginning to function? मेरे साथियों, यदि अगर किसी को कोलोस्टोमी हुआ हो और कोलोस्टोमी से अगर बैंड बाजों की आवाज आना शुरू हो गई है तो आपको ये समझ जाना है कि शुभ संकेत मिल गया है। तो ये शुभ संकेत होगा कि अशुभ होगा? बैंड बाजे की आवाज आ रही है, उसमें से अंदर से म्यूजिक की साउंड आने लग गई है, यानी कि बॉवेल साउंड्स रिटर्न हो गए हैं दोस्त। शुभ संकेत होता है। कोलोस्टोमी को इरिगेशन के लिए या स्टूल पास करने के लिए उपयोग में लाया जा सकता है। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा कि फ्लैटस पास करने लग गया है और ये एक शुभ संकेत है, कोई अशुभ संकेत नहीं है। Do you understand everyone? Next question हमारे पास था मेरे साथियों, क्वेश्चन नंबर 460, रिव्यूइंग द, अभी लेक्चर नंबर 2 चल रहा है अपना। Nurse is reviewing the history of a client with the bladder cancer. Bladder cancer का पेशेंट है और nurse expect to note documentation of which most common sign symptom of this cancer. तो ब्लैडर कैंसर का कल भी हम लोगों ने जिक्र किया था, कल एक क्वेश्चन आया था, कल लेक्चर नंबर 36 जब मैं पढ़ा रहा था तो उसके अंदर एक क्वेश्चन आया था एपिडिडाइमाइटिस का, प्रोस्टेटाइटिस का, और एक क्वेश्चन आया था ब्लैडर कैंसर का। तो मेरे साथियों मैंने कहा था कि ब्लैडर कैंसर के केस में उसमें क्वेश्चन क्या था कि लोअर एब्डोमिनल पेन हो रहा है।
लोअर एब्डोमिनल पेन हो रहा है। तो क्वेश्चन के अंदर हमने ये कहा था कि लोअर एब्डोमिनल पेन हो रहा है तो ये सिर्फ और सिर्फ ब्लैडर के ट्रॉमा का पेन है या एब्डोमेन का पेन है, एब्डोमिनल ट्रॉमा का पेन है। उसमें कह रहा था कि क्या ये ब्लैडर कैंसर का पेन है? नहीं, ब्लैडर कैंसर के केस में हिमेचूरिया होता है और एब्डोमिनल ट्रॉमा के केस में पेन जो होता है वो लोअर एब्डोमेन में होता है। Do you understand everyone? तो हिमेचूरिया वहां भी हो सकता था, यहां भी होता है, लेकिन हिमेचूरिया हो रहा था और लोअर एब्डोमेन में पेन हो रहा था। तो हम जानते हैं मेरे साथियों कि किडनी के अंदर अगर ट्यूमर बने हुए हैं, किडनी ट्यूमर है, तो उसके केस में फ्लैंक पेन होता है। तो राइट आंसर क्या होगा हमारा यहाँ पर? तो ब्लैडर कैंसर का पेशेंट है और ब्लैडर कैंसर के केस में मेरे साथियों मोस्ट कॉमन क्लिनिकल फीचर होता है इसका हिमेचूरिया। तो आपको यहां पर लिख लेना है मोस्ट कॉमन क्लिनिकल फीचर। अब जो आपको छोटी-छोटी गाइड्स होती है ना, मैंने कहा था कल भी कि यदि अगर आपने शंकर भगवान के पैर पकड़ लिए तो आपको भेरूजी उतजी ढोकने की जरूरत नहीं है। ऐसा मैंने क्यों कहा था, एक कहावत के माध्यम से अपनी बात को समझाने की कोशिश की थी। मैंने कहा कि यदि अगर आपने Saunder's पे ही बढ़िया कमांड बना ली ना, तो फिर आपको छोटा मोटा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और जितने भी लोग हैं कम से कम एक बार तो Saunder's पूरी कंप्लीट परफेक्शन के साथ अगर कर लेते हैं तो उनका माइका लाल नहीं है जो कोई एग्जाम उनको रोक दे या उनका selection ना हो। तो मेरे साथियों ऐसी परिस्थिति में आपको ये समझना होगा कि जितने लोग कंपटीशन में जाने की इच्छा रखते हैं, select होने की इच्छा रखते हैं, कम से कम आप कमांड बनाओ Saunder's पे और उसको सोल्व करना शुरू करो, क्योंकि वही एक संजीवनी बूटी है, वही एक रामबाण बूटी है जिससे बाकी की सारी किताबों का जन्म हुआ है। तो उसी में से तोड़ मरोड़ करके आपको सब कुछ बना करके और दिया जाता है, पढ़ा करके दिया जाता है। तो मैं आपको हर क्लास के अंदर क्वेश्चन नंबर भी बता रहा हूं कि मैं क्या पढ़ा रहा हूं, कैसे पढ़ा रहा हूं, वो सब चीजें आपको समझा रहा हूं, बता रहा हूं। तो मेरे साथियों हम लोगों को अगर एक बार Saunder's पे कमांड आ गया तो फिर हम कुछ भी छोटा मोटा जो कुछ भी गाइड आता है मार्केट के अंदर वो सब आप बड़े एवे ही निकाल दोगे, क्योंकि इसी क्वेश्चन को मॉडिफाई करके वहां पर दिया हुआ है कि बस इस क्वेश्चन को इतनी लैंग्वेज हटा दो, इसमें से इतनी लैंग्वेज हटा दो और डायरेक्ट ये क्वेश्चन दे रखा है, आपको लगता है कि सिंगल लाइनर आया है। तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या दे दिया जाता है सीधा, most common sign and symptom of bladder cancer. बस ये क्वेश्चन बन गया, आप समझते हैं कि हाँ ठीक है, छोटा सा क्वेश्चन आ गया है। तो ये मेरे साथियों हिमेचूरिया आंसर होने वाला है। हमारे दो लेक्चर कंप्लीट हो गए हैं, लेक्चर वन और लेक्चर टू। जो स्पीड से हम चल रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट है क्या, और जो समझा रहा हूं बहुत शॉर्ट शॉर्ट में, अगर आपको पूरी डिटेल्स में और भी समझना है तो आप डिटेल्ड क्लासेस को अटेंड करें। ओके गाइस, क्लियर है? कोई तकलीफ किसी को?
शाबाश, वेरी गुड। चलिए लेक्चर नंबर थ्री के अंदर हमारा पहला क्वेश्चन है बेटा, question number 461। <clears throat> Nurse is assessing a client who has a new ureterostomy. Which statement by the client indicate that the need for the more education about urinary stoma care? Urinary stoma care के केस में आपको कौन सी बात पर पेशेंट को और भी एजुकेट करना चाहिए? ये कह रहा है I change my pouch every week, बहुत गलत बात कह रहा है इस पे। आई आ, हाँ सही बात कह रहा है कि एक वीक में पाउच एक बार खरीदूँगा, एक बार चेंज कर लूँगा। I change the appliance in the morning, बिल्कुल सही बात कह रहा है, जितने भी अप्लायंसेस होते हैं उनको मॉर्निंग में ही चेंज करना चाहिए। I empty the urinary collection bag when it is two third full, नहीं मेरे साथियों, urinary collection bag one third full होते ही चेंज कर दिया जाता है, टू थर्ड भरने पर इसकी वजह से जो स्टोमा है उस पर प्रेशर क्रिएट होगा। क्या क्रिएट होगा? प्रेशर क्रिएट होगा, पुलिंग इफेक्ट आएगा और इस वजह से यूरिन जो है वो लीकेज भी हो सकता है। तो आपको ये सजेस्ट करना है कि ये जो बैग है यूरिन कलेक्शन बैग, ये वन थर्ड भरने पर ही चेंज कर दे, खाली कर देना चाहिए, इसका वेट नहीं करना चाहिए कि टू थर्ड भरने का। Do you understand everyone? So the third choice is incorrect, ये तीसरी चॉइस इनकरेक्ट है, इसलिए आपको इस पे मोर एजुकेट करना पड़ेगा, समझाना पड़ेगा, जैसे मैंने अभी आपको समझाया। नेक्स्ट हमें कहा when I am in the shower I direct the flow of water away from the stoma, बात बिल्कुल सही कह रहा है, क्रिस्टल क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा साथियों question number 462, client with carcinoma of lung, lungs का कार्सिनोमा है, develop the syndrome of inappropriate antidiuretic hormone S I A D H इसे हो चुका है। As a complication of the cancer, the nurse anticipate that the primary healthcare provider will require which prescriptions? किसी को भी यदि अगर मेरे साथियों SIADH की प्रॉब्लम हो गई है, SIADH या कैंसर, कोई सा भी कैंसर हो, हमेशा उस केस में सबसे कारगर साबित होता है रेडिएशन और कीमोथेरेपी। तो पहले ही ऑप्शन में आपको दे रखा है रेडिएशन भी देंगे, कीमो भी देंगे, इंक्रीज फ्लूइड इंटेक नहीं करेंगे क्योंकि एडीएच तो ऑलरेडी इसके अंदर बहुत ज्यादा बन रहा है, तो आप फ्लूइड इंटेक को नहीं बढ़ाएँ। Next, decrease the oral sodium intake, sodium intake कम करने की भी आपको कोई ज्यादा जरूरत नहीं है। सीरम सोडियम लेवल डिटर्मिनेशन करना ही करना है क्योंकि इसको डाइल्यूशनल हाइपोनेट्रीमिया हो जाता है। क्या हो जाता है? डाइल्यूशनल हाइपोनेट्रीमिया रहता है, इसलिए आपको इस क्लाइंट को सोडियम का लेवल ब्लड का चेक करना है। Do you understand everyone? Medication that is antagonist to antidiuretic hormone देना ही देना है, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हमारे पास option 1, 2, 5 and 6, 4 options are very correct options. Crystal clear हो गया है। नेक्स्ट हम लोगों के पास क्वेश्चन है मेरे साथियों, question number 463। Nurse is monitoring a client for the sign and symptom. Sign symptom आप चेक कर रहे हो किससे रिलेटेड? सुपीरियर वेना केवा सिंड्रोम से रिलेटेड, और ये एक ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसी है, यू नो दैट। तो आपको कहा जा रहा है कौन सा अर्ली साइन होगा इस डिजीज का, तो एवरीवन सबको पता होगा कि जब भी कभी superior vena cava syndrome develop होगा तो सुपीरियर वेना केवा सिंड्रोम की वजह से पेरी ऑर्बिटल और इसका जो कॉलर का साइज है वो टाइट हो जाएगा, क्योंकि हम जानते हैं सुपीरियर वेना केवा जब हार्ट के अंदर आता है और सुपीरियर वेना केवा यदि किसी लंग्स के ट्यूमर की वजह से कंप्रेस हो जाए तो उसके कारण क्या होगा, सुपीरियर वेना केवा में ब्लड रुकना शुरू हो जाएगा। यहाँ समझने की, अ, कोशिश करिएगा, ये हार्ट है और हार्ट के यहाँ पर आ रहा है superior vena cava. Superior vena cava के आसपास कोई ट्यूमर बन जाए और ये सुपीरियर वेना केवा को कंप्रेस कर दे तो इसी प्रॉब्लम को कहा जाएगा सुपीरियर वेना केवा सिंड्रोम। जैसे ही ऐसा होगा तो इसके ऊपर की तरफ वीनस रिटर्न प्रॉपर नहीं आएगा, यानी कार्डियक आउटपुट तो घटेगा ही घटेगा मेरे दोस्तों, लेकिन और दिक्कत क्या आने वाली है, फ्लूइड का कलेक्शन होगा, इसलिए आईज के आसपास पेरी ऑर्बिटल एरिया में एडिमा होगा, पेरी ऑर्बिटल एडिमा होगा। और यदि अगर इसी बात को मैं कहूँ तो फेशियल एडिमा के तरह से भी इस बात को कह सकते हो। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा periorbital oedema. Third option is the correct option. Do you understand everyone? Next question देखिए, question number 464। Nurse manager, manager is teaching, आप क्या कर रहे हैं, टीचिंग कर रहे हैं नर्सिंग स्टाफ को, किसके बारे में, about the sign symptom related to the hypercalcaemia, hypercalcaemia के साइन सिम्टम से related in the client with metastatic prostatic cancer, और tell the staff that which is the late sign and symptom of this oncological emergency. तो हाइपरकैल्सीमिया की वजह से मेरे साथियों लेटर स्टेज में क्या डेवलप हो जाता है, क्योंकि आपको पता है कैल्शियम जो होगा वो पेरिस्टालसिस को घटाता है, तो आपको ये याद रखना है calcium is inversely proportional to peristalsis. तो ये फॉर्मूला आपको सबको ही अपनी कॉपी में नोट कर लेना है। तो जब कभी भी कैल्शियम बढ़ेगा तो पेरिस्टालसिस घटेंगे, और पेरिस्टालसिस घटेंगे तो आपके पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन रहने वाला है। तो क्या क्लिनिकल फीचर होगा इसको लेटर स्टेज में हाइपरकैल्सीमिया की वजह से कॉन्स्टिपेशन इसे हो जाता है। Third option is the very correct option. Next हमारे पास क्वेश्चन था मेरे साथियों, question number 465। As the part of chemotherapy education the nurse teaches a female client about the risk of the bleeding and self care during the period of the greatest bone marrow suppression.
The nadir period कहते हैं इसको। The nurse understand that further teaching is needed if the client make which statement. कौन सी बात अगर आपका पेशेंट कहता है, यानी कि क्वेश्चन कह रहा है कि बोन मेरो डिप्रेशन हो रहा है और बोन मेरो डिप्रेशन के केस में you know that pancytopenia हो जाता है और पैनसाइटोपेनिया होते ही इन्फेक्शन की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। तो आप ऐसी कौन सी बात आपका पेशेंट कह रहा है कि जिसकी वजह से आपको फर्दर टीचिंग करना पड़ेगा। पहला कह रहा है I should avoid the blowing my nose, nose को ब्लो करना इससे यहाँ पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो ये तो बिल्कुल भी इसके रेस्ट्रिक्शन मत लगाना आप। I may need a platelet transfusion if platelet count is too low, ये बात बिल्कुल सत्य कह रहा है, इसको ऐसा करना पड़ सकता है। I am going to take the aspirin for my headache as soon as possible. नहीं बेटा, एस्प्रिन बिल्कुल रिकमेंड नहीं करना है क्योंकि इसका प्लेटलेट काउंट ऑलरेडी काफी लो हो रहा है और आपने यदि अगर इस बात पे टोका नहीं इसको, ये, ये ऐसी बात कह रहा है कि अगर पेन होता है तो मैं एस्प्रिन ले सकता हूँ क्या, एस्प्रिन ले लूँगा क्या, तो इस बात पे टोकना बहुत जरूरी है वरना इसकी जिंदगी खतरे में जा सकती है। तो एस्प्रिन नहीं ले सकता, क्यों, क्यों नहीं ले सकता? क्योंकि इसका प्लेटलेट काउंट कम रहेगा। कीमोथेरेपी क्या करता है? बोन मेरो डिप्रेशन करता है और इससे पैनसाइटोपेनिया हो जाता है, इसलिए एस्प्रिन नहीं लेना है। इस बात पर इसको री एजुकेट कर दीजिएगा, फटाफट समझा दीजिएगा कि सही बात है, ऐसा नहीं करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा लेक्चर नंबर 4 शुरू हो गया है बेटा। Question number 466, community health nurse हैं आप और instructing a group of the young female client about the breast self examination. The nurse should instruct the client to perform the examination at which time. तो ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन हो या टेस्टिकुलर सेल्फ एग्जामिनेशन हो, हमेशा आपको मैंने कहा शावर के टाइम पर, बाथिंग टाइम पर ही परफॉर्म किया जाना चाहिए। ओके गाइस, और सेम टाइम परफॉर्म किया जाना चाहिए, तो याद रखना। और हमेशा इसको तब परफॉर्म करना चाहिए जब मेंस्ट्रुएशन जो है फेज वो कंप्लीट हो गया है। तो ऑप्शन 4 में दे रखा है 1 week after menstruation begin. Menstruation जैसे ही शुरू होते हैं तो कम से कम 7 डेज छोड़ करके आफ्टर 7 डेज, आफ्टर 7 डे आप इसे सजेस्ट कर सकते हैं कि आप ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन परफॉर्म करिएगा। Fourth choice is the correct choice. At the time onset of menstruation पे नहीं करना होता है। Every month during the ovulation, ovulation के टाइम भी नहीं करना होता है। Weekly at the same time of day, weekly नहीं करना है मेरे साथियों, ये महीने में एक बार करना होता है।
नेक्स्ट हमें दिया था क्वेश्चन नंबर 467। क्लाइंट डायग्नोस हुआ है having the intestinal tumour, intestine में ट्यूमर है। Nurse should monitor the client for which complication. आप कौन से complication of this type of tumour, क्या-क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकते थे इंटेस्टाइन में अगर ट्यूमर बन जाता है तो मेरे दोस्तों इंटेस्टाइन क्या करेगा, पेरिटोनियम को कंप्रेस करेगा, और पेरिटोनियम को कंप्रेस करेगा तो उसकी वजह से फ्लैटुलेंस तो नहीं होगा लेकिन पेरिटोनाइटिस डेवलप होने का पूरा संभावना रहता है। इसको इंटेस्टाइनल ट्यूमर के कारण ब्लीडिंग भी हो सकती है, हेमरेज भी हो सकता है, फिस्टुला का फॉर्मेशन हो जाता है। जैसा अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको सिखाया था कि ब्लडर कैंसर के केस में वेसिको वेजाइनल फिस्टुला हो जाता है, वैसे ही यहाँ पर अगर इंटेस्टाइन से बॉवेल के साथ ब्लडर का फिस्टुला फॉर्म हो जाए, वेजाइना का फिस्टुला फॉर्म हो जाए, बॉवेल परफोरेट कर सकता है कि नहीं कर सकता है, तो मेरे साथियों बॉवेल में परफोरेशन होने की भी पूरी पूरी संभावना बनती है। लैक्टोज का इंटॉलरेंस इसका क्लिनिकल फीचर नहीं है। तो हमारे पास केवल करेक्ट ऑप्शंस मिले हैं हमें ऑप्शन 2, 3, 4 एंड 5। इस तरह के मल्टीपल रिस्पॉन्स क्वेश्चंस जो हैं आने वाले एग्जाम्स की बहुत बड़ी ही डिसीजन है। Multiple response, skill based, scenario based, इस तरह के आपको साफ-साफ लिख करके दे दिया गया, तो आपको इन पे पकड़ बनाना है। Question number 468, nurse is caring for a client following a mastectomy, mastectomy हुआ है, विच नर्सिंग इंटरवेंशन आपको बताना है would assist in preventing the lymphedema of the affected arm. अगर किसी फीमेल को ब्रेस्ट का रिमूवल हुआ है, ब्रेस्ट रिमूव किया गया आर्टिफिशियली मैस्टेक्टॉमी के माध्यम से, तो मेरे साथियों हमने कहा कि वहां उस साइट पर क्या हो सकता है, एडिमा डेवलप होगा। तो आप क्या सजेस्ट करेंगे कि एक तो आर्म को जो है एलिवेट करके रखे पिलो के ऊपर, अंडरस्टैंड गाइस, और उस साइड की आर्म के अंदर कोई भी आईवी पंचर या कोई आईवी प्रोसीजर वगैरह करने नहीं है आपको, अंडरस्टैंड। तो मैस्टेक्टॉमी के बाद एडिमा को कम करने का सबसे इफेक्टिव तरीका होता है कि अफेक्टेड वाली आर्म को पिलो के ऊपर रखना चाहिए ताकि वीनस रिटर्न प्रॉपर जो है वहां से आ सके और ब्लड का एकुमुलेशन ना हो और इसे एडिमा डेवलप ना हो। तो हमें दे रहे प्लेस द कूल कंप्रेशन नहीं करना है, elevating the affected arm at the pillow, बिल्कुल बात सही कह रहा है। Avoid the arm exercise in the immediate post operative period, लेकिन ये अवॉइड करना है, यहां पर देखो ये अवॉइड करना है, बात तो सही कह रहा है, लेकिन हमें जैसा क्वेश्चन में पूछा वैसा नहीं है। तो कई लोग इसको देख करके और जो समझते नहीं है प्रॉपर इसको भी लगा देंगे। क्यों लगा देंगे? Avoid arm exercise in the immediate post operative period, बिल्कुल अवॉइड तो करना है, लेकिन ये एडिमा कम करने का मेथड नहीं है। और एग्जामिनर आपसे पूछ रहा कौन से तरीके से एडिमा कम किया जा सकता है, इसलिए हमने इस पे क्रॉस मार दिया। मेंटेन एन इंट्रावीनस साइट, Below the antecubital area on the affected side. तो मैंने क्या कहा आपसे, इस आर्म पर, अफेक्टेड साइड वाली आर्म पर कोई भी आईवी प्रोसीजर नहीं करना है, कोई भी आईवी लाइन वगैरह शुरू नहीं करनी है। तो सेकंड ऑप्शन ही सिर्फ और सिर्फ करेक्ट ऑप्शन मिला है। Question number 469, nurse is providing the dietary teaching, आप डाइट से रिलेटेड टीचिंग दे रहे हो। Client diagnose with the chronic gastritis, gastritis का पेशेंट है, चाय कॉफी बंद कर देना और कुछ नहीं। The nurse instruct the client to include which food rich in vitamin B twelve in the diet. आपको बताना है गैस्ट्राइटिस का पेशेंट है तो पैराइटल सेल कम हो जाती है, तो विटामिन बी ट्वेल्व के रिच सोर्सेज आपको बताना है। तो विटामिन बी ट्वेल्व के रिच सोर्सेज में मेरे दोस्तों नट्स होता है, अंडरस्टैंड एवरीवन, रट लेना इनको, नट्स होता है। दूसरा आपको कॉर्न में विटामिन बी ट्वेल्व नहीं होता, लीवर मीट के अंदर होता है, जितने भी मीट रेड मीट वाले प्रोडक्ट होते हैं सबके अंदर बी ट्वेल्व होता है अच्छे से। देन एप्पल्स वगैरह के अंदर नहीं होता है, देन लेंटिल्स के अंदर होता है, बनाना में नहीं होता है, बनाना में के प्लस अच्छा होता है। तो चॉइस करेक्ट यहाँ पर मिला है आपको वन, थ्री और फिफ्थ चॉइस। क्रिस्टल क्लियर हो गया है सबको। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास था question number 470। Nurse is instructing a client with iron deficiency anemia regarding the administration of liquid oral iron. और ये आपको कई बार समझा चुका हूं, which instruction should the nurse tell the client. तो जब कभी भी किसी क्लाइंट को हमें आयरन देना होता है, लिक्विड आयरन देना होता है, तो स्ट्रॉ की मदद से दिया जाना चाहिए, वरना ये टीथ का स्टैनिंग करता है, दांतों के कलर को ब्लैक कर देगा। Do you understand everyone? तो मेरे साथियों, स्टैनिंग टीथ से बचने के लिए, और ये कॉन्स्टिपेशन करता है आयरन, तो आयरन को हमेशा विद मील देना चाहिए ताकि इसका बेटर एब्जॉर्प्शन हो सके, क्योंकि इसके एब्जॉर्प्शन के लिए आपको एसिडिक एनवायरनमेंट सबसे सूटेबल एनवायरनमेंट होता है, और खाना खाते टाइम एसिड का सिक्रेशन बढ़ जाता है। दूसरा हमने कहा कि आयरन सप्लीमेंट्स कभी भी दिए जाएं तो मिल्क के साथ बिल्कुल नहीं दिए जाने चाहिए, हमेशा रिकमेंड करते हैं सिट्रस फ्रूट्स के साथ ही दिए जाने चाहिए। तो मेरे साथियों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 470 के अंदर सबसे पहला ऑप्शन चेक कर लेते हैं, administer the iron at the meal time. बिल्कुल करेक्ट बात बोल रहा है, मील टाइम ही आयरन दिया जाना चाहिए। Administer the iron at meal time, administer the iron through a straw, बिल्कुल करेक्ट बात बोल रहा है। Mix the iron with cereal to administer, नहीं। Add the iron to apple juice for easy, easy administration, apple juice use नहीं करना है मेरे साथियों, यहाँ पर सिट्रस फ्रूट का जूस यूज करना है। अब आप यहाँ पर ध्यान दें कि मैंने ऑप्शन वन और ऑप्शन टू दो ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट किए हैं और रियल में इस क्वेश्चन के दो ही आंसर हैं। Iron at the meal time, meal time, iron, meal time. लेकिन ये क्यों चूज नहीं आया आंसर Saunder's के अंदर, इसको क्यों नहीं दिया गया आंसर में, करेक्ट क्यों नहीं किया फर्स्ट ऑप्शन को, इस बात का जवाब सुनिएगा।
मेरे दोस्तों आयरन को हमेशा मील टाइम देना चाहिए, लेकिन यहाँ पर मील टाइम से क्या मतलब है? मील टाइम से मतलब है कि आप जब खाना खाने वाले हो तब आयरन को लेना है, फिर खाना खाना है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आयरन को हमेशा रिकमेंड किया जाता है after meal, just after meal. तो मील टाइम के केस में हम यहाँ पर कुछ करेक्शन आपको देंगे, just after meal, just after meal, यानी कि जस्ट खाना खाने के बाद आपको आयरन रिकमेंड करना है। इसलिए पहला ऑप्शन हमने इनकरेक्ट कर दिया है और सिर्फ और सिर्फ सेकंड चॉइस ही करेक्ट लिया गया। क्रिस्टल क्लियर हो गया है सबको। नेक्स्ट देखिएगा आप question number 471, laboratory study are performed for a client suspected to have iron deficiency anemia. The nurse review the laboratory result, knowing that which result indicate that this type of anemia. Iron deficiency anemia के क्लाइंट का लैब डायग्नोसिस क्या होगा मेरे साथियों? तो आरबीसी जो है, आरबीसी माइक्रोसाइटिक हो जाता है। कौन-कौन से एनीमियाज के अंदर? साइडेरोब्लास्टिक एनीमिया में, साइडेरोब्लास्टिक एनीमिया है, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया है, देन थैलेसीमिया है, then acute, then anaemia in chronic disease, anaemia in chronic disease जैसे कैंसर वगैरह है, एड्स है, ऐसी क्रोनिक डिजीज के केस में जो एनीमिया। तो ये चार ऐसी कंडीशंस होती हैं मेरे साथियों जिसमें आरबीसी बिकम माइक्रोसाइटिक, छोटी साइज का हो जाता है, माइक्रोसाइटिक हो जाता है। तो आपको यहाँ पर कह रहा है एलिवेट हीमोग्लोबिन, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होगा। Decrease reticulo count, reticulo count decrease होगा, लेकिन ये डायग्नोसिस में बाद में काम में लेंगे। तो यहाँ पर देखो एलिवेट रेड ब्लड काउंट, ऐसा नहीं होगा। Red blood cell that are microcytic और हाइपोक्रोमिक, ये बिल्कुल परफेक्ट चॉइस होगा आपका फोर्थ ऑप्शन। अब इस क्वेश्चन के अंदर भी मेरे साथियों आप जो चाहते, अगर आप चाहते तो आप ये वाला डिसीजन भी करेक्ट कर सकते थे, डिक्रीज रेटिकुलोसाइट काउंट। तो जिन लोगों को प्रॉपर जानकारी नहीं होती है तो वो कई बार फंस जाते हैं और एग्जामिनर बिल्कुल इसीलिए आपको ऐसा ऑप्शन देता है, रिलीवेंट ऑप्शन देता है, ताकि आप आगे के ऑप्शन पढ़ें ही नहीं। वो खुद ऐसा चाहता है कि आप आगे के ऑप्शन ना पढ़ें। तो यहाँ पर आपको जानबूझ करके सेकंड चॉइस में भी ये दिया था कि रेटिकुलोसाइट काउंट कम हो जाता है, तो यूजुअली वाकई कम हो जाता है, लेकिन मेरे साथियों आ, कम भी हो जाता है, कई बार बढ़ भी जाता है। तो रेटिकुलो तो बढ़ जाते हैं लेकिन आरबीसीज मैच्योर नहीं हो पाते हैं, कई बार ऐसा होता है। कई बार रेटिकुलो काउंट घट जाता है और आरबीसी भी घट जाता है, और कई बार ऐसा होता है कि रेटिकुलो बढ़ा हुआ आ रहा है लेकिन रेटिकुलो फेज में ही रहता है, यानी वो मैच्योर आरबीसी बन ही नहीं पाता है। तो आपको इस बात का पूरा प्रॉपर जानकारी रखना चाहिए। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा था मैंने कि ये कौन सा टाइप का अरिथमिया है, इसका जवाब आप ही दो। यहाँ पर भी कौन सा टाइप का अरिथमिया है दोस्त ये वाला?
जिसमें लेफ्ट एक्सिस डेविएशन हो रहा है, लेफ्ट एक्सिस डेविएशन हो रहा है, लेफ्ट साइड में पूरा ईसीजी घुमा हुआ है, लेफ्ट एक्सिस डेविएशन। अच्छा, वीटी में कितना वेंट्रिकुलर रेट होता है? कितना वेंट्रिकुलर रेट होता है? वेंट्रिकल का रेट कितना होता है? शाबाश मेरे बेटा, लेफ्ट एक्सिस डेविएशन हो रहा है, सस्टेन्ड वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया का पेशेंट है और लेफ्ट एक्सिस डेविएशन में 140 से लेकर के 250 तक वेंट्रिकल का रेट रहता है और इस टाइप के अरिथमियाज में बड़ा खतरा रहता है कार्डियक अरेस्ट होने का। किसका? कार्डियक अरेस्ट होने का। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। क्रिस्टल क्लियर हो गया है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर है sustained ventricular tachycardia SVTs. Next आपके पास लेक्चर नंबर फाइव शुरू हो गया है और लेक्चर नंबर फाइव के अंदर हमने कहा कीमोथेरेपी का पेशेंट है, डोज कैलकुलेट करना है frequently based on the total body surface area. और यहाँ पर मैंने जब ये मैं पढ़ा रहा था तो मैंने बीएमआई का फॉर्मूला बता दिया था। एक करेक्शन है, सब लोग लेक्चर्स में करेक्शन कर लेना। जो फॉर्मूला मैंने बताया था वो बीएमआई का बताया था बेटा, और बॉडी मास इंडेक्स का बता दिया था, तो उसमें करेक्शन कर लेना आप लोग। तो यहाँ पर बॉडी सरफेस एरिया जो है वो तो किसी का 1.734 मीटर स्क्वायर होता है। ओके, ये हाइट और वेट से निकालते हैं। So it is important for the nurse to perform which assessment before administering the chemotherapy. तो कीमोथेरेपी असेस करने से, कीमोथेरेपी शुरू करने से पहले हम बीएसए कंफर्म करते हैं body mass index, sorry body surface area. और बॉडी सरफेस एरिया एक नॉर्मल हेल्दी पर्सन का होता है 1.734 मीटर स्क्वायर। और इसको निकालने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए? सरफेस एरिया निकालना है। सरफेस एरिया कैसे निकलेगा? वेट और हाइट से, वेट और हाइट से। तो आस्क द क्लाइंट, आस्क नहीं करना है, आपको खुद मेजर करना है। क्लाइंट करंट वेट क्या था, कितना है और हाइट कितनी है, करंटली डाटा लेकर के और आपको इसका डोज डिसाइड करना चाहिए। थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। Question number 473, client with the squamous cell carcinoma इसको हो रहा है और लेरिंग्स का आ, और इस केस में ब्लियोमाइसिन हमने शुरू किया था इंट्रावीनसली। तो कह रहा था कि nurse caring for the client anticipate that which diagnostic study will be prescribed. तो आपको बताना है मेरे दोस्तों कि ब्लियोमाइसिन से रिलेटेड अगर किसी को ब्लियोमाइसिन दवा शुरू की जाए तो कौन सा लैब टेस्ट हम लोगों को करवाना चाहिए। तो मैंने कहा था पीएफटी, एलएफटी, आरएफटी, सीबीसी ये सब करवाना है आपको। तो पीएफटी करवाना है, ओके, आरएफटी करवाना है, सीबीसी करवाना है, एलएफटी करवाना है। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन दे रखा है? पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट यहाँ पर दिया हुआ है। फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा।
Question number 474, client with the acute myelocytic leukaemia का पेशेंट है और इसको बुसुल्फान आपने शुरू किया। Which laboratory value would the nurse specific monitor during the treatment in this medication? तो बुसुल्फान के लिए क्या सिखा रखा है मैंने आपको कि बुसुल्फान एक नॉन स्पेसिफिक एल्कलाइटिंग दवा है जो डीएनए को स्टॉप कर देती है और कैंसर सेल को डिस्ट्रॉय कर देती है। तो जब भी कभी कीमोथेरेपी हम किसी को शुरू करते हैं मेरे दोस्त, तो कीमोथेरेपी के केस में हम लोगों को क्या चेक करना चाहिए, क्योंकि एक्सटिम एक्सटेंसिवली सेल डिस्ट्रक्शन होता है तो यूरिक एसिड का लेवल बढ़ता है। तो second choice is the correct choice only. Do you understand everyone? Next हमारे पास क्वेश्चन था question number 475, client with small cell lungs cancer being treated with the etoposide, nurse monitor the client during administering, knowing that which adverse effect is especially associated with this medicine. तो ब्लियोमाइसिन का, इटोपोसाइड का एडवर्स इफेक्ट आपको बताना है साथियों। तो इटोपोसाइड का एडवर्स इफेक्ट जो होता है, सबसे ज्यादा पॉपुलर एडवर्स इफेक्ट वो होता है ऑर्थोस्टैटिक हाइपोटेंशन। ये क्या करती है, जब पेशेंट पोस्चर चेंज करता है, सिटिंग सुपाइन से सिटिंग, सिटिंग से स्टैंडिंग, तो पेशेंट को इस केस में बीपी ड्रॉप होने लग जाता है और इसे हम कहते हैं ऑर्थोस्टैटिक हाइपोटेंशन। तो that is caused due to the which anti cancer drug. तो orthostatic hypotension is caused by which anti cancer drug, तो इटोपोसाइड की वजह से। अंडरस्टैंड गाइस? तो fourth option is only the correct option. Next हमारे पास है question number 476, a clinic nurse prepare a teaching plan for client receiving the anti neoplastic medicine, which implementing the plan, while when implementing the plan nurse should make which statement to the client. जब आप किसी को कीमोथेरेपी शुरू करने जा रहे हो तो आपको कौन सी बात पर विशेष विशेष करके क्वेश्चन पूछना है, कौन सी बात कंफर्म करनी है। तो हमने कहा था कि जब भी कभी हम किसी क्लाइंट को एंटी नियोप्लास्टिक दवाएं शुरू करते हैं तो वहां पर ये दवाइयां क्या करती है, इम्यूनोसप्रेशन का काम करती है, यानी बोन मेरो डिप्रेशन और इम्यूनोसप्रेशन इन दोनों का इफेक्ट होता है। तो आपको ये कंफर्म कर लेना चाहिए कि just before receiving the immunization you need to consult with the primary health care provider. तो ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण यहाँ पर साबित होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 477, client with the ovarian cancer is being treated with the vincristine. Vincristine chemotherapeutic दवा इसे शुरू किया गया। The nurse monitor that client knowing that which manifestation indicate the adverse effect of specific this medicine. Vincristine का एडवर्स इफेक्ट आपसे पूछ रहा हूं, तो मेरे दोस्तों विनक्रिस्टीन जो दवा है पेरीफेरल न्यूरोपैथी कोज करती है और इसलिए fourth option is the correct answer. Very good, excellent, सबको बहुत बढ़िया। पेरीफेरल न्यूरोपैथी कौन सी कीमोथेरेप्यूटिक दवा का एडवर्स इफेक्ट है, तो आपको जवाब देना है विनक्रिस्टीन का।
Do you understand everyone? Next question आपसे कर रहा हूं दोस्तों, यहां पर ध्यान दीजिएगा आप लोग। Question number 478, nurse is reviewing the history और the physical examination of the client who will receiving the asparaginase. Asparaginase दवा इसे शुरू किया गया, एंटी नियोप्लास्टिक एजेंट है। Nurse contact the primary health care provider before administering the medication if which disorder is documented in the client. कौन से लोगों को, कौन सी बीमारी वाले लोगों को एस्परजिनेज टाइप की दवाइयां नहीं दिया जाता है। अगर इस किसी भी क्लाइंट को, मेरे साथियों, अगर इस किसी भी क्लाइंट को, कोई भी क्लाइंट है जिसको आप शुरू करना चाहते हो एस्परजिनेज, तो you know that कि ये पेनक्रिया के लिए टॉक्सिक इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। तो आपको पता होना चाहिए कि एस्परजिनेज जो दवा है, और इस केस में अगर हम इस क्लाइंट को एस्परजिनेज प्रेस्क्राइब किया गया और इसे पैनक्रिएटाइटिस है ऑलरेडी, तो आप इस दवा को स्टॉप कर दें, इस दवा को प्रेस्क्राइब नहीं करना है और फर्दर इस पे एक बार एससीपी से कंफर्म किया जाना चाहिए। Do you understand everyone? तो option 1 is the correct answer. ये आपको एल एस्परजिनेज का फोटो है। क्वेश्चन लेक्चर नंबर 6 की शुरुआत हो गई है मेरे साथियों। लेक्चर नंबर 6 में सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर 479 टेमोक्सीफेन का क्वेश्चन होता है और टेमोक्सीफेन ब्रेस्ट कैंसर में यूज होने वाली बड़ी इंपॉर्टेंट दवा है। मेटास्टेटिक ब्रेस्ट कैंसर कार्सिनोमा में यूज हुई। Client ask the nurse if the her family member with the bladder cancer can also take this medicine. क्या ऐसा कह रहा है पेशेंट आपसे कि उसकी फैमिली में भी एक को ब्रेस्ट कैंसर हो रहा है, क्या उसको भी ये दवा दे सकता हूँ, क्या वो भी ले सकता है क्या? तो आप इस कंडीशन में क्या सजेशन करोगे इसको? तो मेरे साथियों आपको पता है कि कोई भी दवाइयां बिना प्रिस्क्रिप्शन के नहीं लेना चाहिए, बिना किसी सजेशन के, बिना किसी परमिशन के, बिना डोज कैलकुलेशन के, ये सब डाटा कंफर्म करने के बाद ही किसी क्लाइंट को एंटी नियोप्लास्टिक या कीमोथेरेप्यूटिक दवाइयां लेने का सजेशन दिया जाता है। तो यहाँ पर पहली बात बोल रहा है दिस, आप क्या कहोगे इस पेशेंट को, this medicine can be used only to treat the breast cancer, ऐसा नहीं। Yes your family member can take, ऐसा बिल्कुल नहीं कहना है। This medicine can be taken to prevent और treat the client with the breast cancer, तो ब्रेस्ट कैंसर के लिए ही इसको यूज किया जा सकता है, प्रिवेंशन में यूज किया जा सकता है। This medication can be taken by anyone with the cancer as long, नहीं, तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट चॉइस होने वाला है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 480, क्लाइंट को मेटास्टेटिक ब्रेस्ट कैंसर है और receiving the tamoxifen, tamoxifen this specifically monitor which laboratory value while the client is taking this medicine. तो जब भी किसी को टेमोक्सीफेन शुरू किया जाए तो कौन सा लेबोरेटरी वैल्यू चेक करना चाहिए, क्या कर देता है ये? कैल्शियम, कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड तीनों के लेवल को बढ़ाता है। कैल्शियम के, कोलेस्ट्रॉल के लेवल को, और ट्राइग्लिसराइड के लेवल को। अब यदि क्वेश्चन आपको मुझे चेंज करना होगा तो मैं यहाँ पर जरूरी नहीं है कैल्शियम ही पूछूं, कैल्शियम के साथ मैं कोलेस्ट्रॉल भी लिख सकता हूँ, इसकी जगह मैं ट्राइग्लिसराइड भी लिख सकता हूँ। आपको तीनों बातें याद रखना है। तो यहाँ दिया था कैल्शियम, इसलिए कैल्शियम करेक्ट चला गया है। क्लियर है सबको? अरे इंटरेस्ट तो आ रहा है ना, बढ़िया भैया, प्रॉपर इंटरेस्ट आ रहा है, बातें समझ में आ रही है, रिवीजन हो रहा नहीं हो रहा है, बढ़िया अपडेट हो रहे हो नहीं हो रहे हो, वापस से बेनिफिट नहीं हो रहा हो तो स्टॉप कर दूं अभी यहीं पे। सही है सब लोग? वेरी गुड, एक्सीलेंट, शाबाश, सही चल रहा है, मजा आ रहा है रिवीजन में नहीं सर पढ़ा है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया। जोर से एक बार बोल दो मेरे साथियों, हर हर voogly घर घर voogly, जय श्री राम, जय हिंद, जय भारत। ये चारों बातें लिख दो एक बार, क्योंकि अब मेरा समय हो गया है, एक बार वापस से मैं आपको राम स्तुति सुनाने वाला हूं। श्री रामचंद्र कृपालु भज मन हरण भव भय दारुणं नव कंच लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणं कंदर्प अगणित अमित छवि नव नील नीरद सुंदरं पटपीत मानहु तड़ित रुच शुचि नौमि जनक सुतावरम्। भजु दीन बंधु दिनेश दानव दैत्य वंश निकंदनम रघुनंद आनंद कंद कौशल चंद्र दशरथ नंदनम। इति वदित तुलसीदास शंकर शेष मुनि मन रंजनम मम हृदय कुंज निवास कुरु कमादि खल दल गंजनम। आरे गौरी अनुकुल सिया या हर्ष न जाए कहीं मंजुल मंगल मूल बाम अंग फरकन लगे सियावर रामचंद्र जी की जय। वाह भाई साहब। <laughs> ठीक, चले अब वापस आज के आनंद की जय। <laughs> चलो क्वेश्चन नंबर 481, मेजेस्ट्रोल एसिटेट भी एक एंटी कैंसर दवा है, एंटी नियोप्लास्टिक दवा है और is prescribe for a client with metastatic endometrial carcinoma. Endometrial carcinoma में इसको प्रेस्क्राइब किया जाता है। The nurse review the client history, आप पेशेंट की हिस्ट्री देखो एक बार, वापस रिव्यू करो। क्या should contact the primary health care provider if the diagnosis is documented with the in which condition. इसको मैजिस्ट्रेट, अ, अ, मेजेस्ट्रोल एसिटेट प्रेस्क्राइब किया गया है साथियों, और आप जब इसकी हिस्ट्री देख रहे हो तो आपने देखा कि इस कंडीशन में आपको कौन सी दवा इस क्लाइंट के लिए नहीं, ये दवा कौन सी केस में नहीं देनी है, अगर इसे कौन सी, अ, कंडीशन दिखाई देती है इसकी हिस्ट्री लेते समय। तो आपको पता होना चाहिए कि मेजेस्ट्रोल एसिटेट जो दवा होती है वो दवा थ्रोम्बस फॉर्मेशन की पॉसिबिलिटीज को बढ़ा देती है। और अगर इसकी हिस्ट्री के केस में मेरे साथियों, अगर जब आप इसको देखते हो और इसके डायग्नोसिस में अगर आपको मिलता है वीनस थ्रोम्बोएम्बोलिज्म, तो आपको इस दवा को प्रेस्क्राइब करने से एक पहले, ए, देने से पहले एक बार हेल्थ केयर प्रोवाइडर से कंसल्ट कर लेना चाहिए। Do you understand everyone? कल मैंने कल की क्लास जो लिया था लेक्चर नंबर 36, उस 36 में मैंने एयर एम्बोलिज्म और पल्मोनरी एम्बोलिज्म दोनों में डिफरेंस करना सिखाया था आप लोगों को। तो क्या आप सब सीख गए थे वो बात? क्रिस्टल क्लियर है? तो fourth option is the correct option. Next देखिएगा क्वेश्चन क्या कह रहा है, 482 क्वेश्चन है। Nurse is monitoring the client intravenous infusion of anti neoplastic medication. During the infusion the client complain of the pain at the insertion site. Inspecting of the site the nurse note redness, uh, swelling that infusion of the medication has swallowed in the rate. The nurse suspect extravasation हो गया है, दवा बाहर आ रही है और should take the which action. तो दवा का अगर एक्स्ट्रावेसेशन किसी में भी देखने को मिलता है तो सबसे पहले इन्फ्यूजन को स्टॉप करना होता है, उसके बाद आइस पैक अप्लाई करना होता है, हीट अप्लाई किया जा सकता है। उसके बाद मेरे साथियों restart the IV site at distal part, उसी वाले एक्सट्रीमिटी में कभी स्टूट शुरू नहीं करते। Notify the primary health care, इतनी सी बात में प्राइमरी हेल्थ केयर प्रोवाइडर को बुलाने की भी जरूरत नहीं है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा आप कि, आ, क्या कह रहा है, intravenous infusion antineoplastic, during the infusion the client complain of pain at the insertion site, on inspection of the site nurse redness swelling हो गया है, infusion of the medication has swallowed, the nurse expect extravasation. तो मेरे साथियों यहाँ पर जो फोर्थ ऑप्शन Saunder's के अंदर दे रखा है करेक्ट मान रखा है इसको, लेकिन मेरे दोस्तों मेरे आपको कहूँगा कि ये फोर्थ ऑप्शन करेक्ट नहीं है।
प्रैक्टिकली ये करेक्ट नहीं है। अगर आप एग्जाम के अंदर आप एग्जाम देने जाओगे तो आप वहाँ पर करेक्ट इसे लगा सकते हो, लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना हेल्थ केयर प्रोवाइडर को इन्फॉर्म करने की खास आवश्यकता नहीं है। लेकिन हमसे जो क्वेश्चन के अंदर यहाँ पर कह रहा है तो उस केस में ये फोर्थ ऑप्शन भी करेक्ट दे रखा है Saunder's के अंदर। Prepare to administer the prescribe antidote into the site, antidote लगाना ही है। Increase the flow rate of the solution नहीं करना है। तो आपको क्वेश्चन पर्पज से एक, दो, चार और पांच, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो फिर आपको ये चॉइस लेना है। क्लियर हो गया है। क्वेश्चन नंबर 483 देखिएगा जरा। The nurse analyse the laboratory result of a client with the leukaemia who has receiving the regimen of chemotherapy, which laboratory value would the nurse spe-, uh, specifically not as a result of the massive cell destruction. Massive cell destruction से क्या कहा था मैंने, एक तो, अ, फॉस्फेट बढ़ जाता है और फॉस्फेट किसको घटा देता है, कैल्शियम को घटा देता है। तो ये दोनों बातें आपको याद रखना है। और जैसे जैसे सेल डिस्ट्रक्शन होता है तो सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है। क्या होता है बेटा, सेल में न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, डीएनए होता है। और डीएनए का डिस्ट्रक्शन जैसे ही बढ़ता है तो डीएनए में से प्यूरिन रिलीज हो जाता है और प्यूरिन रिलीज होते ही इसके केस में मेरे साथियों यूरिक एसिड का लेवल भी बढ़ जाता है। तो हमें थर्ड ऑप्शन में दे रखा है इंक्रीज यूरिक एसिड, जो कि बिल्कुल करेक्ट एक्यूरेट चॉइस होने वाला है। नेक्स्ट हम लोगों को क्वेश्चन कहा था, question number 484, nurse is providing the medication instruction to the client with the breast cancer who is receiving the cyclophosphamide. Star लगा लेना, ब्रेस्ट कैंसर के क्लाइंट को साइक्लोफॉस्फेमाइड लिखा हुआ है। Should tell to the client which action. तो ऐसी स्थिति में आपको पेशेंट से क्या कहना है कि, आ, कौन सा एक्शन इस कंडीशन में लेना चाहिए पेशेंट को। तो साइक्लोफॉस्फेमाइड जो होता है मेरे दोस्तों वो क्या कर देता है, ये, आ, बॉडी के अंदर सिस्टाइटिस या हेमरेजिक सिस्टाइटिस कॉज कर सकता है। इसलिए आप इसे कह देंगे कि फ्लूइड इंटेक जो है हल्का सा वो आपको इंक्रीज कर देना है, क्योंकि इस केस में यूरिक एसिड वगैरह का लेवल बढ़ता है। नेक्स्ट हमारे पास है question number 485, client with non Hodgkin lymphoma, Hodgkin का नहीं है, receiving the daunorubicin, daunorubicin anti cancer शुरू किया गया। Which finding would indicate to the nurse that the client is experiencing an adverse effect related to daunorubicin का एडवर्स इफेक्ट आपसे पूछ रहा हूं। तो डोनोरुबिसिन जो होती है एकमात्र ऐसी दवा है बेटा जो क्या करती है, ये, ये दवा कार्डियोटॉक्सिक होती है। कैसी होती है? कार्डियोटॉक्सिक होती है। कार्डियोमेगैली की वजह से हो सकता है। क्या हो सकता है? तो डोनोरुबिसिन के बारे में क्या याद रखना है आपको, कार्डियोटॉक्सिक दवा होती है।
और कार्डियोटॉक्सिक होने की वजह से पेशेंट के ईसीजी के अंदर परिवर्तन आ जाते हैं, हार्ट रेट चेंज हो जाता है, कार्डियोमेगैली इसकी वजह से हो सकता है। क्या हो सकता है? कार्डियोमेगैली। और जैसे ही हार्ट अपना फंक्शन कम करेगा तो लंग्स में पल्मोनरी एडिमा डेवलप होना शुरू हो जाएगा। क्या डेवलप होगा? Pulmonary oedema. तो आपको ये कंफर्म करना है पल्मोनरी एडिमा जो हार्ट फेल के केस में भी डेवलप होता है, तो ऐसी स्थिति में आपको क्रेकल कंफर्म करना पड़ेगा कि कहीं लंग्स में क्रेकल साउंड तो शुरू नहीं हो गए। अगर क्रेकल साउंड शुरू हो गए तो ये इंडिकेट करेगा पल्मोनरी एडिमा को, हार्ट पे इसके टॉक्सिक इफेक्ट को। तो यदि अगर मैं क्वेश्चन कर लूं कि डोनोरोबिसिन जब कोई भी क्लाइंट को प्रेस्क्राइब किया जाता है तो हार्ट के ऊपर टॉक्सिक इफेक्ट प्रोड्यूस करने को असेस करने के लिए क्या चेक करना पड़ता है, तो हार्ट कैसे पता लगाओगे कि हार्ट पे इसके टॉक्सिक इफेक्ट आ गए कि नहीं आए? तो आपसे कहूंगा मैं दोस्तों कि आप सिर्फ और सिर्फ उसके लंग्स का ऑस्कल्टेशन करना, यदि क्रेकल आपको सुनाई दे तो you understand कि हार्ट पे इसके टॉक्सिक इफेक्ट शुरू हो गए हैं। तो fourth option is the correct option in this question. Next question दिया था question number 486, monitoring the laboratory result of a client receiving the anti neoplastic medication by the intravenous route, the nurse plan to initiate the bleeding precautions if which laboratory result is noted. अब प्लेटलेट काउंट कम हो जाए तो ही तो आप ऐसा ब्लीडिंग प्रिकॉशंस जो है वो मेंटेन करवाते हो, तो इसमें कौन सी विशेष बात है भाई साहब? ये तो क्वेश्चन वैसे ही सिंपल था। तो यहाँ पर प्लेटलेट काउंट 50 दे रखा है और इस केस में ब्लीडिंग प्रिकॉशंस आपको शुरू कर देना चाहिए। लेक्चर नंबर 7 शुरू हो गया है भाई साहब, तालियां बनती है एक बार तो, अरे एक बार तो तालियां बनती है भाई साहब। लेक्चर नंबर 7 शुरू हो गया। जो क्लासेस पढ़ाने में 7 दिन लग गए थे ना, उन क्लासेस को हमने कंक्लूजन कर लिया लगभग अभी 1.5 घंटे के अंदर अंदर। वेरी गुड, एक्सीलेंट। <laughs> और देखिए आप अब 7 में पहला क्वेश्चन है 529, nurse is monitoring a client admitted to the hospital with the diagnosis of appendicitis का पेशेंट है who is scheduled for surgery 2 hour. The client begin to complain of increased abdominal pain. Surgery होनी है इसको, पेरिटोन, पेरि, अपेंडिसाइटिस का पेशेंट है, सर्जरी होना है और सर्जरी होना है तो देखा आपने कि एब्डोमिनल पेन होने लग गया, वॉमिटिंग होना शुरू हो गई, वॉमिटिंग और pain. On assessment the nurse note that abdomen is distended और बोवेल साउंड्स, एब्डोमेन डिस्टेंड हो गया और बोवेल साउंड जो है वो भी डिमिनिश हो गई है बेटा। Which is the most appropriate nursing intervention. तो परिस्थिति बड़ी उलझी हुई है, जरा समझ लो एक बार। आपको पता है कि इसका डायग्नोसिस है अपेंडिसाइटिस, आप सर्जरी में ले जाने वाले हो, 2 घंटे के अंदर अंदर इसका सर्जरी टाइम है। अभी आपने देखा कि जब असेसमेंट करने लगे आप तो देखा आपने कि एक तो पेट फूल गया है, पेट में दर्द होने लग गया है, बॉवेल साउंड वगैरह भी प्रॉपर नहीं आ पा रहे हैं, एब्डोमिनल पेन हो गया है, वॉमिटिंग आना शुरू हो गया है, पेट फूल गया है, एब्डो और तो आप ऐसी परिस्थिति में अप्रोप्रिएट डिसीजन क्या लोगे? तो ऐसी परिस्थिति में भाई साहब आपको कुछ भी नहीं करना है। ये सारी फाइंडिंग जो यहाँ पर दिखाई दे रही है ये सब पेरिटोनाइटिस को इंडिकेट कर रही हैं। किसको? पेरिटोनाइटिस को। और पेरिटोनाइटिस अगर किसी भी क्लाइंट को हो तो उसको एब्डोमिनल सर्जरीज नहीं परफॉर्म किया जाता है। तो ऐसी कंडीशन में आपको हेल्थ केयर प्रोवाइडर को सूचित कर देना है कि भाई साहब एक बार आकर के आप इन पेशेंट्स को देख लो जिनकी आप सर्जरी करने वाले हो, सर्जन को फोन कर देना। क्लियर हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देखिए five thirty thirty. Client admitted to hospital with suspected diagnosis of acute pancreatitis being assessed by the nurse, which assessment finding would be consistent with acute pancreatitis? आपको बतानी कंसिस्टेंट फाइंडिंग्स जो लगातार बनी रहती है एक्यूट पैनक्रिएटाइटिस के केस में कौन-कौन सी फाइंडिंग्स रहती है। तो मेरे साथियों यहाँ पर कंसिस्टेंट फाइंडिंग्स आपको पता होना चाहिए कि जब पैनक्रिएटाइटिस का क्वेश्चन करते हैं तो लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में पेन होता है जो धीरे-धीरे बैक की तरफ बढ़ता है। तो पहली फाइंडिंग तो याद रखना, लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट के अंदर पेन रहता है और ये पेन धीरे-धीरे किधर बढ़ता है, बैक साइड में बढ़ता है। Do you understand everyone? दूसरा मेरे साथियों, इस केस में पैनक्रिएटाइटिस जैसे ही एक्यूट पैनक्रिएटाइटिस होता है तो इसके अंदर के जो एंजाइम होते हैं पैनक्रिएटिक एंजाइम, वो सब पेरिटोनियम में रिलीज हो जाते हैं और उनकी वजह से जिसका फ्लांक एरिया है और पेरियम्बलाइकस एरिया है वो ग्रेइश ब्लू डिस्कलरेशन हो जाता है, यानी जिसको हम कहते हैं टर्नर साइन और कुलेन साइन। तो यहाँ पर आपको ये भी देखने को मिलेगा greyish blue at the flank, और ये भी आपको देखने को मिलेगा पेट जो है टाइट हो जाएगा पेन की वजह से। किसकी वजह से? पेन हो रहा है और पेन इसलिए पेन की वजह से इसका जो पेट है वो टाइट हो जाएगा। डायरिया नहीं है इसका, ब्लैक टेरी नहीं है, हाइपर एक्टिव बोवेल साउंड नहीं है, तो सिर्फ और सिर्फ मेरे साथियों four five six options are the correct options. Do you understand everyone? Next हमारे पास है five thirty one, assessing a client who is experiencing an acute episode of cholecystitis, which of these clinical manifestations support this diagnosis? Cholecystitis के क्लिनिकल फीचर आपको बताना है, यानी कि कोलिसिस्टाइटिस क्या होता है मेरे बच्चों। एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस यानी गॉल ब्लैडर के अंदर इन्फेक्शन और इन्फ्लामेशन हो जाना। अब गॉल ब्लैडर क्या काम आता है? बाइल का स्टोरेज करने के काम आता है, बाइल को स्टोर करके रखता है। तो जैसे ही कोलिसिस्टाइटिस अगर आपके किसी पेशेंट को हो जाएगा तो उसको तकलीफ आने लग जाएगा फैट का डाइजेशन करने में, और फैट का डाइजेशन करने में क्योंकि इन्फेक्शन है तो फीवर तो होगा ही होगा। और यहाँ पर कुलेन साइन जो होता है पैनक्रिएटाइटिस का साइन होता है, ना कि इसका साइन होता है। कंप्लेन ऑफ इंडाइजेशन बिल्कुल होगा ही होगा क्योंकि फैट डाइजेस्ट नहीं होगा। Palpable abdominal mass in the left upper quadrant, मेरे दोस्तों लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट के अंदर इसका जो पाल्पेशन है वो नहीं होता है। Pain in the right upper quadrant after the fatty meal बिल्कुल करेक्ट बात है, और vague lower right quadrant abdominal discomfort ऐसा नहीं होगा। तो सिर्फ और सिर्फ हमारे पास ऑप्शन नंबर वन, थ्री और फाइव जो हैं वो कोलिसिस्टाइटिस से रिलेटेड ऑप्शन है, बाकी कोलिसिस्टाइटिस से रिलेटेड ऑप्शन नहीं है। नेक्स्ट देखिएगा आप साथियों question number 532, diagnose with the viral hepatitis और complaining of the no appetite, भूख नहीं लग रहा है, और losing my taste for the food, और टेस्ट भी नहीं आ रहा है खाने पीने में। What instruction should the nurse give the client to provide adequate nutrition? आप इसको क्या इंस्ट्रक्शन देंगे ऐसी परिस्थिति में कि एक हेपेटाइटिस का पेशेंट आपके पास आ जाए और उसको बिल्कुल स्वाद नहीं आ रहा है, तो याद रखना मेरे दोस्तों बिल्कुल वाजिब सी बात है, तो increase intake of fluid including the juice. तो आप इसे जब कभी भी फूड खाने का मन नहीं कर रहा है, भूख नहीं लग रही है, तो भूख वगैरह ना लगे या स्वाद वगैरह चला जाए मुंह का क्योंकि हेपेटाइटिस है, तो ऐसी परिस्थिति में आप फ्लूइड को रिकमेंड करो, जूस को रिकमेंड करो, यही सबसे बढ़िया मेजरमेंट इंटरवेंशन होता है। Do you understand everyone? Next आपके पास है question number 533, client has developed the hepatitis A after eating the contaminated oyster. Oyster खाने से क्या हो गया है इसको? ऑस्टर क्या होती है? मशरूम होती है, तो हेपेटाइटिस ए हो गया है। The nurse assist the client for which expected assessment finding. तो मेरे दोस्तों हेपेटाइटिस हो जाने के बाद में क्या फाइंडिंग आपको देखने को मिलेगा? तो काफी कमजोरी, काफी वीकनेस जो है बॉडी के अंदर होता है हेपेटाइटिस की वजह से। फ्लू लाइक सिम्टम होते हैं। कैसे सिम्टम होते हैं? Flu like symptom, flu like symptom से इस हेपेटाइटिस की शुरुआत होती है। तो हमारे पास यहाँ पर एक ही ऑप्शन दे रखा है, ऑप्शन नंबर वन, यानी कि malaise is the correct answer. Do you understand everyone? Next हमें क्वेश्चन जो पूछा गया है साथियों वो कहा है a client has just had a haemorrhoidectomy हुआ है और विच नर्सिंग इंटरवेंशन आपको बताना है जो कि सबसे अप्रोप्रिएट हो इस क्लाइंट के लिए। कौन कौन से हेमरोइडेक्टोमी के बाद में, तो इसको एक तो आ, जो क्लाइंट को है एस्प्रिन वगैरह बिल्कुल नहीं लेनी है, आइस कोल्ड पैक अप्लाई करते रहना है ताकि रेक्टल एरिया में जो है ब्लीडिंग वगैरह को कम किया जा सके। तो चेक कर लेते हैं, स्टूल सॉफ्टनर देना ही देना है ताकि डिफिकेशन में कोई प्रॉब्लम ना हो। Instruct the client to limit the fluid intake to avoid urinary retention. Fluid intake तो थोड़ा बढ़ाना है, लिमिट नहीं करना है। Okay, encourage a high fibre, high fibre बिल्कुल एनकरेज करेंगे ताकि बॉवेल मूवमेंट जो है वो प्रॉपर रहे, स्ट्रेनिंग ना हो। Apply cold pack to the anal rectal area over the dressing until the packing is removed, बिल्कुल करेक्ट बात है। Help the client to Fowler position To place the pressure on the rectal area and decrease the bleeding. तो मेरे साथियों ये आपको रिकमेंड करने की जरूरत नहीं है फाउलर पोजीशन इसके लिए, ओके। तो यहाँ पर ये इनकरेक्ट ऑप्शन हो गया है। तो हमारे पास सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर 1 मिला, 3 मिला और 4 मिला। These are the correct option after the haemorrhoidectomy. Crystal clear हो गया है। नेक्स्ट देखिएगा, अगला क्वेश्चन था five, uh, thirty five, planning to teach a client with the gastroesophageal reflux disease, GERD का पेशेंट है, about the substance to avoid, which item should the, uh, nurse include in this list. तो मेरे दोस्तों याद रखना ये हमारा ईसोफेगस होता है, ओके। ईसोफेगस के अंदर ये होती है एलईएस, और ऐसी दवाइयां, ऐसे फूड जो लोअर ईसोफेजियल स्फिंक्टर के प्रेशर को डिक्रीज करती है, डिक्रीज प्रेशर, जो इसके प्रेशर को डिक्रीज करती है, ऐसी चीजों को हमें अवॉइड कर देना चाहिए, क्योंकि यदि अगर इसका प्रेशर डिक्रीज हो गया ना तो ये बंद नहीं हो पाएगा, और बंद नहीं हो पाएगा तो इसकी वजह से एलईएस प्रेशर कम हो जाने की वजह से इसे रीगर्जिटेशन होना शुरू हो जाएगा, और रीगर्जिटेशन या बैकफ्लो अगर गैस्ट्रिक कंटेंट्स का होता है तो उसी को हम जीईआरडी कहते हैं। तो ऐसी चीजों में कॉफी, चाय, अल्कोहल, ये सबसे खतरनाक चीजें होती है। तो जरा यहाँ देख लो, पहला कॉफी दे रखा है, चॉकलेट भी इसी तरह का होता है, पेपरमिंट भी होता है, नॉर्म, नॉन फैट मिल्क से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा जिसमें फैट नहीं है, फ्राइड चिकन से भी दिक्कत नहीं होगा, लेकिन स्क्रैम्बल्ड एग जो है, मसले हुए अंडे जो हैं, इनसे दिक्कत होगा क्योंकि इनमें भी बहुत ज़्यादा फैट है और फैट का डाइजेशन नहीं हो पाएगा। तो fried chicken, uh, sorry, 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 scrambled egg है, एग से प्रॉब्लम नहीं होगा। फ्राइड चिकन, फ्राइड यानी कि ऑयल है इसके अंदर, फैट है, ओके बेटा, ऑयल है, एग में तो प्रोटीन है, यहाँ पर फैट है, तो ऑयल या फैट इस तरह के प्रॉब्लम्स करने वाले हैं। यानी फैटी फूड वगैरह जो है उनका प्रॉपर डाइजेशन नहीं होता है, इतना रैपिडली जल्दी से डाइजेशन नहीं होता है और वो पड़े रहते हैं स्टोमक के अंदर। और अगर ऐसा कोई भी फूड ये कंज्यूम कर रहा है जो कि एलईएस के प्रेशर को कम करते हैं तो उनका बैकफ्लो शुरू हो जाता है। तो आपको याद रखेंगे इसके अंदर ऑप्शन 1, 2, 3 और 5, these are the correct choices in this question. Crystal clear हो गया है सबको। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है question number 536। Client has undergone the oesophageal duodenoscopy, nurse should place the highest priority on which item as a part of the client care plan. अगर इसोफेजो ड्यूडेनोस्कोपी हुआ है मेरे दोस्तों तो सबसे ज्यादा हाईएस्ट प्रायोरिटी पे हम यही रखते हैं कोई भी गैस्ट्रिक सर्जरी के बाद, प्रोसीजर के बाद, कि गैग रिफ्लेक्सेस जो हैं उसके वो रिटर्न हुए कि नहीं हुए। That is the most priority, assessing the returning of gag reflexes. 537 क्या है? ईआरसीपी का क्वेश्चन है। ईआरसीपी में 1 घंटा लगता है कम से कम, एक पेशेंट को अटेंड करने में कितना समय लगता है बेटा? लगभग 1 आवर का समय लगता है। तो याद रखना इस समय 1 घंटे तक बिल्कुल क्वाइट एंड स्टिल पेशेंट को रहना पड़ता है। तो यही तो पूछ रहा था कि the nurse determine that the client need the further information If the client make which statement, कौन सी बात अगर आपका पेशेंट कहता है तो इस पे आपको फर्दर एजुकेट करना पड़ेगा ईआरसीपी के केस में। I know I must sign the consent form, consent form sign करना ही करना होता है, इस पे कोई एजुकेट की जरूरत नहीं है, री एजुकेट की जरूरत नहीं है। I hope the throat spray keep me from gagging, बिल्कुल सही है। I am glad I don't have to lie still, यहाँ पर इसने डोंट लगा दिया, डोंट नहीं लगाता ना तो ये भी सही होता, इसलिए आप इसको सही करो कि भैया डोंट नहीं हेवेंट होने वाला है, आपको लेटना ही है, lie still for this procedure, कम से कम एक घंटे लेटना ही है, डोंट डोंट से काम नहीं चलेगा, अंडरस्टैंड, क्लियर हो गया। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर 538। अच्छा तुम लोग कहाँ कहाँ से हो? दिल्ली से, जयपुर से, जोधपुर से, पंजाब से, बिहार से, चंडीगढ़ से, ऑस्ट्रेलिया से, कनाडा से, यूएसए से, तुम कौन से कंट्री से और कौन से स्टेट से हो जरा लिख दीजिएगा फटाफट। अपनी सिटी का नाम लिखना है, सिटी का, स्टेट का नहीं, सिटी का नाम लिखना, ठीक है, फटाफट लिख दो। सिरोही राजस्थान, हिमाचल जोधपुर, राजस्थान जोधपुर, बीएचयू वाराणसी, लखनऊ। अरे आप लोगों ने तो इतना फास्ट लिख दिया भाई साहब, मेरी ही, मेरे ही तुम लोगों ने वाट लगा के रख दी, मेरे को ही इतना मेरा दिमाग घुमा दिया तुम लोग, इतना फास्ट फास्ट लिख दिया एक साथ, भड़, धड़, धड़, धड़। वाह भाई साहब बहुत बढ़िया। बाद में बता देना तुम लोग अपने अपने स्टेट का नाम, अपना अपना एड्रेस जो भी है, कुछ भेजना होगा अगर मुझे तुम्हारे घर पे तो भेज दूंगा, तो एड्रेस वीडियो पे लिख देना बाद में, ठीक है ना। और एक और बात बताओ, तुम लोग कौन से ईयर के पास आउट हो, कौन कौन से ईयर के पास आउट हो तुम लोग? पास आउट अभी 2023 के ही हो कि 20 के हो, 19 के हो, या 21 के, 22 के, या 24 के, कब के पास आउट हो आप? 15, 21, 14 के भी हैं, 17, 14, 18, 21, 23। तो ऑलमोस्ट सब लोग रिपीटर्स ही हैं, सब लोग लगभग लगभग बेसिक कंप्लीट करके ही बैठे हुए हो। या सुनो, वेरी गुड। अच्छा कोई ऐसा तो नहीं है जो बिल्कुल अभी, अ, एज लिमिट क्रॉस करने के बिल्कुल अराउंड पहुंच गया हो, जिसकी आने वाला NORCET 5 है उसके आते आते बिल्कुल नियर बाय हो, यानी एज कंप्लीट हो जाएगा, ओवर एज हो जाएगा, ऐसा कौन कौन है?
मतलब डेट ऑफ बर्थ क्या है तुम्हारी, कितने साल के हो गए ये लिखो, कितने साल के हो गए। अगर किसी की सबसे बिल्कुल नियर बाई हो तो फिर मुझे व्हाट्सअप करना, अदरवाइज व्हाट्सअप मत करना, ठीक। अगर कोई नियर बाई हो, देखो कौन-कौन मुझे लोग व्हाट्सअप कर सकते हैं। ये ऑफिशियल नंबर मैंने आपको दे रखा है eight nine four seven eight seven nine one four three. कौन-कौन लोग व्हाट्सअप कर सकते हैं ये सुन लो आप। एक तो जो बिल्कुल नियर बाई पहुंच गया हो कि ओवर एज हो जाएगा वो अभी इसमें ही थोड़े टाइम में। दूसरा, जो लोग किसी भी सब्जेक्ट का कोई भी क्वेश्चन अगर आपको नहीं आ रहा है, किसी भी सब्जेक्ट का, किसी भी बुक का, किसी भी कोचिंग का, किसी भी टीचर का कोई भी क्वेश्चन अगर आपको नहीं आ रहा है तो वो लोग भेज सकते हैं व्हाट्सएप पे उस पूरे क्वेश्चन को टाइप करके। तीसरे वो लोग कर सकते हैं जो लोग टेंशन में है, कोई प्रॉब्लम है, कोई पर्सनल प्रॉब्लम है। चौथा वो लोग भेज सकते हैं जिनको पढ़ाई का प्रॉपर शेड्यूल वगैरह समझ में नहीं आ रहा है, तो अपना पूरा शेड्यूल लिखना है आपको, ठीक है ना, लिख करके भेजना है ताकि मुझे पता चलेगा तभी मैं गाइड कर पाऊंगा, तो वो लोग भेज सकते हैं, ठीक। तो ऐसे लोग मेरे, अ, जो फैसिलिटीज मैंने दे रखी हैं इनका आप बेनिफिट ले सकते हो। क्लियर हो गया है। बाकी अननेसेसरी, या एक और बात, जिनके पास Saunder's का पीडीएफ नहीं है तो पीडीएफ आपको, अ, मैं भेज दूंगा, या तो आपका कोई दोस्त है उससे ले लेना या फिर मैं भेज दूंगा, तो ये लोग मुझसे मदद ले सकते हैं, ठीक है। देखिएगा यहाँ पर क्वेश्चन 538 क्या कह रहा है, primary health care provider has determined that a client has the, uh, contracted hepatitis A based on flu like symptom शुरू हो गए हैं, जॉन्डिस हो गया है। Which statement made by the client support this medical diagnosis? कौन सा ऐसा फाइंडिंग यहाँ पर ऐसा होगा जो हेपेटाइटिस ए को ही सपोर्ट कर रहा है? तो भाई hepatitis A faeco oral route से होता है, और अगर इसने थोड़े दिन पहले, थोड़े दिन पहले कुछ ऐसा खाया पिया था तो खाने पीने से ही ऐसी दवा बीमारी जो है वो इधर उधर फैलती है, यस और नो। तो ये कह रहा है खाने पीने से फीको ओरल रूट से फैलता है, क्योंकि ये हेपेटाइटिस ए, ए जो होता है वो किससे जाता है, फीको ओरल रूट से। डू यू अंडरस्टैंड गाइस? जबकि जो दूसरे हेपेटाइटिस होते हैं जैसे बी सी डी, और बी सी डी जो है ये मल्टीपल पार्टनर से सेक्स करने से फैलता है या फिर ब्लड ट्रांसफ्यूजन से फैलता है, इस तरीके से फैलता है ये बाकी का, या कोई बॉडी का फ्लूइड वगैरह जो है वो अगर टच हो जाए तो उससे फैलता है। तो यहाँ पर I have had unprotected sex with the multiple partner, तो इससे ए नहीं फैलेगा। I ate the shellfish about 2 week ago a local restaurant, एक बिल्कुल सड़े से रेस्टोरेंट में इसने फिश खा ली थी भाई साहब, यहाँ पर मजे आ गए थे इसको, पार्टी करी थी इसने, तो इसको हेपेटाइटिस ए बिल्कुल हो सकता है, ये इसी को इंडिकेट कर रहा है। I was intravenous drug abuser, intravenous drug abusers को बीसीडी होते हैं ना कि ए होता है।
I had a blood transfusion, इनको ब्लड ट्रांसफ्यूजन वालों को भी बीसीडी होता है ना कि ए होता है। तो करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर पहुँच गया है सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट, सात लेक्चर कंप्लीट हो गए हैं, अब हमारा शुरू होने वाला है आठवां लेक्चर। जो आठवां लेक्चर है वो इंपॉर्टेंट ज्यादा है, ध्यान दीजिए। 539 का है और ये क्वेश्चन है, असेसिंग कर रहे हो आप एक पेशेंट को जिसको ट्वेंटी हो हा, four hour following the cholecystectomy. The nurse note that the T tube drainage 750 ml है और ग्रीन ब्राउन ड्रेनेज आ रहा है। Since the surgery which nursing intervention is the most appropriate? आपका अप्रोप्रिएट इंटरवेंशन क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि बढ़िया बात है ना, ग्रीन ड्रेनेज आ रहा है तो डॉक्यूमेंट कर लो बस, और कुछ भी नहीं होगा। शुरुआत में तो ब्लडी होता है, लेकिन थोड़ी देर बाद में ये ग्रीन हो रहा है। और टी ट्यूब का पर्पज ही यही होता है दोस्तों कि टी ट्यूब लगाया जाता है। जो हम कोलिसिस्टेक्टोमी करते हैं तो कोलिसिस्टेक्टोमी में सर्जरी के कारण एडिमा डेवलप हो जाता है और एडिमा से बाइल जो है वो प्रॉपर ड्रेन नहीं हो पा रहा था। तो अपन को ये करना है कि यहाँ पे एक ट्यूब डाल दिया जाता है जिसका नाम होता है टी ट्यूब ड्रेनेज सिस्टम। तो टी ट्यूब ड्रेनेज सिस्टम जो यूज किया जा रहा है, इससे हम लोग बाइल को ड्रेन करवा रहे हैं। और बाइल यूजुअली दिखने में कैसा कलर का दिखता है, ये ग्रीन ब्राउन कलर का दिखाई देता है। तो घबराने की कोई जरूरत नहीं है, कोई टेंशन नहीं हो रही है। तीसरा ऑप्शन सही है, सिर्फ डॉक्यूमेंट कर लो। जितना भी ड्रेनेज आया साढ़े सात सौ एम एल आया तो लिख लो आपकी फाइल में साढ़े सात सौ एम एल एज आउटपुट, क्योंकि इसको बॉडी के आउटपुट में आपको काउंट करना पड़ेगा, इसलिए आपको इसे नोट कर लेना है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, nurse monitor a client with the diagnosis of the peptic ulcer, which assessment finding would most likely indicate perforation of the ulcer? कौन सी फाइंडिंग परफोरेशन को इंडिकेट कर रही है? भाई साहब परफोरेट अगर अल्सर हो जाएगा तो उस कंडीशन में पूरा जो पेट है ना, परफोरेट होने के बाद में बिल्कुल हार्ड हो जाएगा, बोर्ड की जैसे हो जाएगा, रिजिड हो जाएगा, टाइट हो जाएगा। तो कभी भी अगर पेप्टिक अल्सर परफोरेट हो जाए तो एब्डोमिनल जो सरफेस है वो पूरी हार्ड हो जाएगी, बिल्कुल हार्ड होके बोर्ड की तरह हार्ड हो जाएगी, ऐसे जैसे ये बोर्ड है ना, ऐसी हार्ड हो जाएगी। तो फाइंडिंग दे रखा है फोर्थ में rigid board like abdomen, fourth option is correct. Numbness यहाँ पर नहीं होगा, ब्रेडिकार्डिया नहीं होगा, नोजिया वॉमिटिंग भी बिल्कुल नहीं होगा। क्लियर है? सडन शार्प पेन की वजह से ऐसा हो रहा है। अगला क्वेश्चन था आपके पास question number 541, nurse is caring for a following the gastrojejunostomy, यानी बिलरोथ सेकंड है, बस आप तो ये याद रख लो। Which post operative prescription should the nurse, ये सारे क्वेश्चन मैंने आपको डिटेल्ड वाली क्लासेस में फुल डिटेल में एक्सप्लेन कर रखे हैं, ठीक है ना।
Should the nurse question and verify, आपको क्या बात पूछनी है? पोस्ट ऑपरेटिव प्रिस्क्रिप्शन अगर आप चेक कर रहे हो तो कौन से प्रिस्क्रिप्शन पे आपको इससे क्वेश्चन करना है और वेरीफाई करना है कि हाँ ये बात सही है। तो मेरे दोस्तों गैस्ट्रिक सर्जरी के बाद में जब अपन एनजी ट्यूब डालते हैं ना, तो गैस्ट्रिक सर्जरी के बाद एनजी ट्यूब डाल रखी है और अगर किसी भी अनाड़ी डॉक्टर ने ऐसा लिख रखा है कि इस एनजी ट्यूब को हर एक एक दो दो घंटे में इरिगेट करते रहना, अगर ऐसा लिख रखा है ना, तो उससे तुरंत बुला करके फोन करके क्वेश्चन कर लेना कि भाई साहब गैस्ट्रिक सर्जरी के बाद एनजी ट्यूब को इरिगेट नहीं करते हैं, वरना जो सर्जरी हुई है ना उसमें स्टिच वगैरह जो लगाए गए हैं ना उनका डैमेज हो सकता है, वो डिस्टर्ब हो सकते हैं और सर्जरी फेल हो सकती है। तो ये थर्ड बात अगर लिख रखी है तो आपको क्वेश्चन करना है और वेरीफाई करना है एक बार, फिर उसके बाद ही आपको ये काम करना है। हो सकता है बेहोशी में लिख दिया हो, रात का नशा इसका उतरा ना हो। अंडरस्टैंड गाइस, क्रिस्टल क्लियर हो गया है। नेक्स्ट देखो आप question number 542, nurse is providing the discharge. Discharge करने वाले हो आप किसको? गैस्ट्रेक्टोमी, और should instruct the client to take which measure to assist in preventing, आपको प्रिवेंट करना है इसके लिए डंपिंग सिंड्रोम, यानी कि आप इसको डिस्चार्ज करने वाले हो और आपको ध्यान रखना है कि डंपिंग सिंड्रोम कहीं इसे हो ना जाए। तो एम्बुलेट, अच्छा एक इंपॉर्टेंट बात, हेलो, अरे आगे क्या स्टाफ वगैरह कहाँ है जो? अच्छा अच्छा अच्छा, तो अभी फिक्स 12 बजे आ जाना नीचे, है ना? ठीक है। तो देखिएगा मेरे साथियों, यहाँ पर आपको कहना है कि जैसे डंपिंग सिंड्रोम हो रहा है तो इसको कहना है कि भाई फ्लूइड जो है वो कम से कम लेना है, फ्लूइड और जूस वगैरह यानी लिक्विड बिल्कुल अवॉइड कर देना है, क्योंकि इनकी वजह से क्या होगा, सारा खाना जो है वो डायरेक्ट नीचे चला जाएगा। तो ये आपको अवॉइड करवाना है, थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट आपको क्वेश्चन दिया है question number 543, reviewing the prescription for a client admitted to the hospital with diagnosis of acute pancreatitis. Acute pancreatitis का पेशेंट है, which intervention would the nurse expect to prescription the client? कौन-कौन से पैनक्रियाटाइटिस के पेशेंट को हमें, अ, प्रेस्क्राइब करना होता है? तो सबसे पहले तो इसको एनपीओ कर देना होता है, क्योंकि ताकि पैनक्रिया जो है वो इरिटेट ना हो, स्टिमुलेट ना हो। दूसरा एनकरेज कफिंग डीप ब्रीदिंग, क्योंकि सांस लेने में तकलीफ आती है इसको। क्यों? क्योंकि असाइट जो होता है बेटा, असाइट यानी पेरिटोनियम में फ्लूइड इकट्ठा हो जाता है और असाइट की वजह से क्या होता है, ब्रीदिंग में इससे प्रॉब्लम आती है। ब्रीदिंग जो होती है वो शैलो हो जाती है। कैसी हो जाती है? शैलो हो जाती है।
शैलो हो जाती है, इसलिए मेरे बच्चों आपको इसे रिकमेंड करना है कि आप इस क्लाइंट को क्या करें, कफिंग और डीप ब्रीदिंग एनकरेज करिएगा, ताकि इसका एयरवे जो है, लंग्स जो है उसमें कोई इन्फेक्शन ना रह जाए, क्योंकि सांस जब पूरी खुल के नहीं लेते हैं ना तो लंग्स के अंदर के इन्फेक्शन जो हैं वो रह जाते हैं। इसलिए हमसे कहा बाबा रामदेव ने कि अनुलोम विलोम करो, उससे क्या होता है, लंग्स के अंदर के इन्फेक्शन है वो बाहर निकल जाते हैं। अंडरस्टैंड गाइस? तो give the small frequent calorie finding feeding, तो स्मॉल फ्रिक्वेंट कैलोरी फीडिंग सबको ही करना चाहिए, स्पेशल नहीं है। तो मेंटेन द क्लाइंट, यानी कि पेनक्रियाटाइटिस के लिए स्पेसिफिक नहीं है। Maintain the client in the supine और द फ्लैट पोजीशन, तो पेशेंट को सुपाइन फ्लैट पोजीशन जो है इसमें आराम नहीं आता है, इसको लेग वगैरह फ्लेक्स करके रखना पड़ता है, पैरों को मोड़ के रखना पड़ता है। Give the hydromorphone intravenously as prescribe for the pain, बिल्कुल दे सकते हो, हाइड्रोमॉर्फोन या मॉर्फिन देना है, मेपेरिडीन जो है वो दिया जा सकता है, लेकिन नहीं देते हैं पेनक्रियाटाइटिस को। मेंटेन इंट्रावीनस फ्लूइड 10 एम एल, यहाँ पे भी आप लोगों में से कहीं को कंफ्यूजन हुआ था। Maintain intravenous fluid at 10 M L to keep the vein open, ऐसी जरूरत नहीं है मेरे साथियों। तो ऑप्शंस करेक्ट कौन कौन से आ गए, वन ऑप्शन, टू ऑप्शन और fifth option, these are the correct options. सबको क्रिस्टल क्लियर हो गया है। नेक्स्ट देखिएगा question number 544, nurse is providing the discharge teaching for the client with the newly diagnosed Crohn disease. Crohn disease का पेशेंट है, about dietary measure to implement during the exacerbation episode. Which statement made by the client indicate the need for the further instruction? Crohn disease वाले को क्या गलत बात इसने बोल दी कि आपको फर्दर इंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा। I should increase the fibre in my diet, ये कह रहा है फाइबर डाइट बढ़ा दूँगा तो भाई साहब क्रोन डिजीज में फाइबर बढ़ा देगा तो तकलीफ हो जाएगी, डायरिया ज्यादा हो जाएगा, बिकॉज इट इंक्रीज पेरिस्टालसिस, क्योंकि ये फाइबर्स तो पेरिस्टालसिस और बढ़ा देंगे, तो इसको तो कहना है कि भाई साहब आपका तो ढक्कन पहले ही ज्यादा खुला हुआ है। क्रोन डिजीज में क्या हो जाता है, ढक्कन बहुत ज्यादा खुल जाता है, तो कि भाई साहब आपका तो ढक्कन पहले ही बहुत ज्यादा खुला हुआ है, आपको फाइबर वाइबर ज्यादा नहीं लेना है, लिक्विड भी ज्यादा नहीं लेना है, तो आपको संभल के चलना है। तो पहला ही ऑप्शन गलत हो गया बेटा, तो आगे तो नहीं पढ़ूँगा अब मैं, ठीक है। Next 545, nurse is reviewing the, uh, record of a client with the diagnosis of cirrhosis, liver cirrhosis का है। Note that there is a documentation of the presence of asterixis. How should the nurse assess for its presence? Asterixis को चेक करने का तरीका क्या होता है, आप उसको ऐसे करके दोनों पाम्स को ऐसे करवा दो और इन पे पाम्स पे ऐसा फ्लेक्शन कर दो, डोर्सी फ्लेक्शन कर दो। डोर्सी फ्लेक्शन करने के बाद पाम्स में ऐसे ऐसे रिस्ट और उसकी पाम्स में फिंगर्स में इस तरह के फ्लैपिंग ट्रेमर होने लग जाएँगे। इसी को एस्टेरिक्सिस कहते हैं, या अमोनिया बढ़ने से होते हैं। ये किस वजह से होते हैं? अमोनिया बढ़ने से होता है। तो मेरे दोस्तों यहाँ पर पहला का dorsiflex the foot, foot से नहीं चेक होता है asterixis. Measure the abdomen girth नहीं। Ask the client to extend the arm, बिल्कुल सही बात है।
यानी थर्ड ऑप्शन करेक्ट है, एस्टेरिक्सिस चेक करने का एक तरीका। क्योंकि लीवर होता है तो प्रोटीन डाइट वगैरह भी अवॉइड करवा देना है आपको, जिसको किसी को सिरोसिस हो रहा है, वरना सिरोसिस में क्या होता है, लीवर जो होता है ना वही अमोनिया को डीएमिनेट करता है, और लीवर खराब हो रहा है, सिरोटिक हो रहा है तो वो डीएमिनेट नहीं करेगा, अमोनिया बढ़ेगा, अमोनिया बढ़ेगा तो दिमाग में चढ़ेगा, दिमाग में चढ़ेगा तो सेरिब्रल एनसेफेलोपैथी हो जाएगा, और सेरिब्रल एनसेफेलोपैथी को चेक करने का सबसे आसान तरीका है एस्टेरिक्सिस, और एस्टेरिक्सिस कंफर्म करते हैं अपन आर्म्स को एक्सटेंड करवाने के करके। ठीक है, सबको आ गया? लेक्चर नंबर नाइन की शुरुआत हो गई भाई साहब। अरे यहाँ तक बिल्कुल क्लियर है ना सबको? कोई तकलीफ, किसी को गैस, कब्जी, कॉन्स्टिपेशन, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है ना मेरे गजोधर? बहुत जल्दी ही आपको अभी सबसे बड़ा सरप्राइज मिलने वाला है कि क्या आज होगा, कैसे होगा। वो आज ऐसा वंडरफुल, एक ऐसा वंडरफुल अनाउंसमेंट न्यूज मैं आपको दूँगा मेरे साथियों, जिससे कि आप सबका दिल खुश हो जाएगा। एक रिवॉल्यूशनरी न्यूज आज देने वाला हूँ, तो बहुत जल्दी ही 12 बजे मैं आपको ये रिवॉल्यूशनरी न्यूज दूँगा, तो तैयार रहना आप लोग। फिक्स 12 बजे और मैंने ये न्यूज आपको बताई। क्वेश्चन नंबर 546 है, nurse is reviewing the laboratory result for a client with cirrhosis. Cirrhosis का पेशेंट है, noted that the ammonia level is 85, ammonia बढ़ गया है भाई साहब इसका। Which dietary selection does the nurse suggest to the client? कौन सी डाइट सजेस्ट करोगे? रोस्ट पोर्क में तो प्रोटीन होता है, चीज में भी प्रोटीन होता है, पास्ता विद सॉस इसमें प्रोटीन नहीं होता है, टूना फिश में भी प्रोटीन होता है, तो तीसरी वाली बात जो है सबसे सूटेबल रहेगी इसके लिए, ठीक है ना, ये सजेस्ट कर देना। 547 में क्या था? Nurse is doing admission assessment on the client with the history of the, अच्छा रेगुलर क्लासेस में भी इसी तरीके से पढ़ाना है क्या? एक और मैं आपसे जानना चाहता हूं क्योंकि मैं बहुत क्लोज रहता हूं बच्चों के, ताकि रियल जानकारी मुझे मिल सके, कम्युनिकेशन गैप ना हो। अगर आप कह दे कि रेगुलर क्लासेस में भी ऐसे ही पढ़ाना है तो मैं कोर्स करवा दूं आपका अगले पांच दिन में, मैं भी फ्री तुम भी फ्री। <laughs> रात वाली जो दस बजे की अपनी क्लास चलती है live class रेगुलर, नहीं ना, तो जैसे है वैसे ही ठीक है। ठीक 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 ठीक, मुझे मिल गया जवाब, मिल गया, कोई डोंट वरी। मैं तो जानना चाह रहा था कि कहीं एक तो आपको ये बहुत पसंद आ गया हो आज का रिवीजन क्लास, ज्यादा ही पसंद आ गया हो तो मैंने कहा भाई यही मेथड लागू कर दें। असेसमेंट क्या कर रहे हो आप? एडमिशन असेसमेंट कर रहे हो client with the history of the duodenal ulcer, duodenal ulcer के हिस्ट्री असेसमेंट कर रहे हो। Determine whether the problem is currently active, जब प्रॉब्लम अभी एक्टिव फेज में है। Nurse should assess the client for which manifestation of duodenal ulcer. तो आपको बताना है ड्यूडेनल अल्सर का कौन सा क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन यहाँ पर दिया हुआ है, क्या होता है ड्यूडेनल अल्सर वालों को। तो भाई साहब ये ड्यूडेनल अल्सर का पेशेंट है ये, ओके, ये गैस्ट्रिक अल्सर है और ये ड्यूडेनल अल्सर है। तो ड्यूडेनल अल्सर वालों की खास बात होती है कि जैसे ही ये खाना खाएगा और यहाँ पर मोतीचूर के लड्डू आएँगे इसके स्टोमक में, ये आते ही यहाँ पाइलोरिक स्फिंक्टर बंद हो जाएगा। और पाइलोरिक स्फिंक्टर बंद हो गया ना भाई साहब, तो इधर एसिड का जाना बंद हो जाएगा, और एसिड का जाना बंद हो जाएगा तो इसके जो पेट में छाले हो रहे थे ना, वो छालों का पेन जो है वो रुक जाएगा। तो आपको याद रखना है कि ड्यूडेनल अल्सर का जो पेन होता है वो खाना खाने से ठीक होता है, रिलीफ होता है। ठीक, ठीक से मतलब परमानेंट ठीक नहीं, रिलीव होता है, हल्का कंफर्ट फील होने लग जाता है। तो थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात समझ गए ना गजोधर? अगला क्वेश्चन है हमारे पास 548। Client with hiatal hernia, hiatal hernia का पेशेंट है, क्रोनिकली एक्सपीरियंस कर रहा है heartburn following the meal. The nurse should plan to teach the client to avoid which action. अरे रुक जाओ अभी, बाहर ही रहो, बाहर यहीं पे, बस थोड़ी देर में 12 बजने वाली है ना। Which action because it is contraindicated with the hiatal hernia. तो हाइटल हर्निया के पेशेंट्स में क्या कॉन्ट्राइंडिकेट करना है बेटा? लाइंग रिकमेंड फॉलोइंग मील, ये बिल्कुल कॉन्ट्राइंडिकेट होता है। अगला question next 549, the nurse is providing care for a client with the transverse colostomy, which observation require immediate notification the primary health care provider. अगर ट्रांसवर्स कोलोस्टोमी हुआ है तो कोलोस्टोमी के बाद में क्या ऐसा देख लिया आपने कि तुरंत आपको बुलाना पड़ेगा हेल्थ केयर प्रोवाइडर को? आपको समझ में आ गया कि पर्पल डिस्कलरेशन अगर हो गया स्टोमा का तो मेरे साथियों इस केस में आपको बुलाना पड़ेगा। क्लियर है? Next 550, client had a new colostomy, colostomy हुआ है दो दिन पहले, beginning to pass the malodorous flatus आना शुरू हो गया है स्टोमा से। What is the correct interpretation? Flatus आना शुरू हो गया तो बेटा शुभ संकेत क्या अशुभ? अरे फ्लैटस आने पास हो गया मतलब बोवेल साउंड रिटर्न हो गए, शुभ संकेत है, अशुभ काय का? तो यहाँ पर this is the normal expected event है, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, client just had the surgery to create an ileostomy और the nurse assess the client in the immediate post operative period for which most frequent complication this type of surgery. तो आपको बताना है इलियोस्टोमी का सबसे फ्रीक्वेंट कॉम्प्लिकेशन जो बार-बार हो जाता है। इलियोस्टोमी में होने वाली बार-बार प्रॉब्लम कौन सी होती है? फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस हो जाते हैं। Do you understand everyone? Fluid electrolyte imbalance. Next question देखिए बेटा, the nurse provide instruction to a client about the inflammatory bowel disease, IBS का पेशेंट है, which statement by the client indicate need for the further teaching. तो कौन सी बात पे आईबीएस वाले को दोबारा समझाना पड़ेगा कि आप गलत बात कह रहे हो, ऐसी बात समझानी पड़ेगी। अगर ये, ये ऐसे कहता है कि मुझे I need to limit my dietary intake, dietary intake limit करने की जरूरत नहीं है इसको, आईबीएस वाले को, क्रोन्स डिजीज वाले को करना पड़ता है, आईबीएस वाले को करने की आईबीएस आ हा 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 तो क्या आईबीएस वाले को ऐसा कोई जरूरत नहीं पड़ता है, ठीक है ना। तो पहला ऑप्शन करेक्ट है।
ये लो, अब एक जो आपको मुझे सरप्राइज देना है वो सरप्राइज के लिए तैयारियाँ हो चुकी है भाई साहब। तो कमर कस लो सब लोग और ध्यान से सुनो मेरे दोस्तों, आज मैं आपको वो देके जाने वाला हूँ, आज मैं आपको वो देने वाला हूँ जो वाकई में आपके अंदर एक ऐसा परिवर्तन ला देगा, एक ऐसा चेंज ला देगा मेरे साथियों, जिससे कि आप सब अपने जीवन में एक्साइटमेंट तो आपके अंदर बहुत हो रही है भाई साहब, और एक्साइटमेंट होनी भी चाहिए क्योंकि एक्साइटमेंट से ही काम चलता है। तो मेरे साथियों, अब बस आपका समय होने वाला है समाप्त, और आज मैं आप लोगों को एक ऐसा खतरनाक वाला सरप्राइज देने वाला हूँ मेरे दोस्तों, जिससे कि आप सबकी ये गेट बंद करना पड़ेगा भैया, रिफ्लेक्शन आएगा, है ना। बुला लो सबको, बुला लो। वो मटका मत गिरा देना पीछे, पर्सनल है वो। <laughs> तो देखिए मेरे प्यारे बच्चों, बच्चों की भीड़ लग गई है और आज मैं आप लोगों को एक ऐसा सरप्राइज देने वाला हूँ मेरे दोस्तों, जो आपकी लाइफ के अंदर, आप लोगों से नहीं कह रहा हूँ, है ना, बच्चों से ही कह रहा हूँ। तो देखिएगा, ध्यान से सुनिए मेरे बच्चों, एक ऐसा सरप्राइज आप लोगों को मिलने वाला है जिससे कि आप लोगों की प्रिपरेशन के अंदर आपकी दिशा भी चेंज होगी और आपकी दशा भी चेंज होगी। यानी कि अब voogly प्लेटफॉर्म जो है, जितनी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट्स हैं, तो उन सब की जिंदगी को बहुत आसान करने वाला है। यानी कि मैंने आपसे जैसा प्रॉमिस किया था और कह रहा हूँ मैं आपसे पिछले दो से तीन दिन से कि जिस दिन अपना सुपर लेक्चर होगा रिवीजन वाला, उसी दिन मैं आपको एक ऐसा रिवॉल्यूशनरी न्यूज सुनाने वाला हूँ जो वाकई में एक ऐसी क्रांति क्रिएट करेगा नर्सिंग के अंदर, जिससे कि मेरे दोस्तों आपकी प्रिपरेशन के अंदर आपको बड़ा हेल्प मिलेगा और आप सब वाकई voogly इंस्टीट्यूट को महसूस करेंगे और फील करेंगे कि यहाँ के टीचर किस तरह के हैं और फैकल्टीज क्या कर सकते हैं आप लोगों के लिए, और किस तरीके से डेडिकेशन के साथ, एक ईमानदारी के साथ और एक दृढ़ निश्चय के साथ में आपके साथ खड़े होकर के और आपके रिजल्ट को चेंज करेंगे। तो आज वो एक्सपोज करने वाला हूं। तो मेरे साथियों, तो देखिएगा, जैसे कि मैंने कहा आपसे get ready for the next level nursing student को निःशुल्क पढ़ाने के लिए आज voogly इंस्टीट्यूट एक ऐतिहासिक पहल करने वाला है और यूट्यूब को मेरे दोस्तों हम देंगे आपके लिए एक ऐसे पाँच क्वालिफाइड टीचर जो 12 महीने हर स्थिति में छात्रों के साथ खड़े रहेंगे। मेरे दोस्तों आज मैं आपको उन पाँच ऐसे मोस्ट वैल्यूड मेरे टीचर्स के साथ इंट्रोड्यूस करवाऊँगा और आज से मैं आपको वो पाँच टीचर प्रोवाइड करूँगा और उन टीचर्स से रिक्वेस्ट करूँगा कि voogly के सारे स्टूडेंट्स के लिए हमेशा हमेशा आपको तैयार रहना है। अगर कभी भी कोई भी किसी भी तरह का एग्जाम आता है तो वो हर संभव आपको मदद पहुंचाएँगे। तो मेरे दोस्तों आज मैं आपको ये पाँच टीचर्स के साथ इंट्रोड्यूस करवाने वाला हूँ और ये पाँचों टीचर्स को आज से मैं यूट्यूब को देने वाला हूँ और ये लोग आपके साथ हर परिस्थिति में मैं खड़ा रहूँगा, लेकिन मेरे साथ अब आपके साथ ये पाँच टीचर और भी खड़े रहेंगे मेरे दोस्तों, और आपके लिए, आपके एग्जाम के लिए, आपकी नॉलेज के लिए जो संभव प्रयास होगा वो संभव प्रयास ये लोग करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको उन फैकल्टी को बुलाना चाहूँगा बेटा जो हमारे इस इंस्टीट्यूट के अंदर ओबीजी का एक मैजिकल टीचर है, mister Pawan Dabhai. Most welcome you with voogly students.
Hello my dear voogly के सभी बब्बर शेरों, कैसे हैं आप सभी साथी? बिल्कुल उम्मीद करते हैं स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। सर ने बताया और आपकी भी काफी डिमांड रही, उसी के बहस पे कल सोमवार प्रातःकाल, प्रातःकाल मतलब कि सवेरे सवेरे,
आपका समय क्या होगा वो चीज बता दो, आप किस तरह से बच्चों को हेल्प करोगे?
तो सवेरे 7 से 8 बजे अपने ओबीजी का सफर शुरू हो जाएगा और ये ओबीजी का सफर तब तक चलेगा साथियों जब तक कि आप आपकी मंजिल पर ना पहुँच जाए। आपके हर एग्जाम को लेकर, हर एक एग्जाम के तरीके से हर एक बारीकी से हम ऑब्स्टेट्रिकल नर्सिंग को आने वाले इस वक्त में, इस दौर में डील करने वाले हैं। और voogly परिवार का एक ही मकसद रहेगा voogly के सभी छात्रों के लिए कि आपको आपकी मंजिल पर जल्दी से जल्दी पहुंचाया जाए, चाहे इसके लिए पूरे voogly परिवार को कितनी ही कठिन मेहनत क्यों ना करनी पड़े। हम तुम्हारे लिए तैयार हैं 24 घंटे सातों दिन 12 महीने। Thank you so much मेरे बब्बर शेरों। मुलाकात करेंगे कल सवेरे 7 से 8, तैयार रहना 7 से 8 बजे। Thank you so much. Time मैं मेंशन कर देता हूं बेटा कि अपना जो टाइम रहने वाला है early morning 7 to 8 A M from tomorrow. In any how condition सभी साथियों को तैयार रहना है। सवेरे सवेरे बिल्कुल जब मूड अपन उठते हैं तो उठने के बाद माइंड बिल्कुल फ्री होता है, रिलैक्स होता है, उसी फेज में अपने को तैयारी करनी है, पढ़ाई करनी है, ताकि चीजें लॉन्ग लास्टिंग याद रहे, एग्जाम तक याद रहे। Thank you so much and thank you so much sahu sir कि आपने मौका मुझे दिया इन प्यारे स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए और बिल्कुल इनको इनकी मंजिल तक पहुंचाने के लिए मैं दृढ़ निश्चय कर चुका हूं और पहुंचा के रहूंगा। Thank you so much sir.
देखिए बेटा, अभी तो सिर्फ पहला पत्ता खुला है, अभी काफ़ी सारे पत्ते और बाकी हैं और वो भी जस्ट अभी थोड़ी देर में ही आपको इंट्रोड्यूस करवा दूंगा। और सबसे बड़ा मेरा मकसद जो है आपको पूरी टीम के साथ इंट्रोडक्शन करवाने के पीछे, ताकि आप समझें कि आप जिस इंस्टीट्यूट के अंदर पढ़ाई कर रहे हैं उसमें कौन-कौन ऐसे लोग हैं जो अर्थी को कंधा देते हैं। तो 4 से 5 लोग जो होते हैं मेरे साथियों, जो इस जीवन के सफर में, इस जिंदगी के सफर में मतलब हमें अंतिम मुकाम तक पहुंचाने का कार्य कर रहे हैं, वो कौन-कौन से टीचर्स हैं। तो अगला जो टीचर है बेटा, जो मैं आपको देने वाला हूं, अभी ये आप जानते हैं कि गवर्नमेंट जॉब के अंदर है, बीएचयू के अंदर, तो ये चले गए हैं। आपकी कल तक क्लासेस थी, ये जब भी वापस से रिटर्न होंगे तो इनसे भी इंट्रोडक्शन आपको करवाया जाएगा। अभी इन्होंने फंडामेंटल की क्लासेस आपके करे हैं, उसके बाद इनका, अ, जो छुट्टी था, सीएल था, वो फिनिश हो गया था, तो इनको डेफिनेटली जाना पड़ा। तो मैं मिलवाता हूं आपको नेक्स्ट टीचर के साथ में, और मेरे दोस्त हमारे साइकेट्रिक पढ़ाने वाले mister Arshad Khan, that is a very dedicated and valued teacher. और today I am just going to introduce you everyone with them, और कैसे वो आपको हेल्प करेंगे ये आकर के वो आपको बताएंगे। तो अरशद जी मोस्ट welcome.
Hello बच्चों, कैसे हो? कैसे हैं आप सब? बढ़िया। तो जैसा कि आपको sahu sir ने बताया कि यहाँ पर केवल sahu sir ही नहीं, उनके अलावा उनकी पूरी टीम, voogly टीम आपके साथ हर हर मुश्किल में, हर परिस्थिति में खड़ी रहेगी, ठीक है। मैं यहाँ पर आपको साइकेट्रिक के सब्जेक्ट के साथ हम यहाँ पर डील करेंगे और किसी भी हालत में, ठीक है, अगर आपने इरादा कर लिया है, बस आपका इरादा काफी है, बाकी आपको मंजिल पर पहुंचाने की जिम्मेदारी हमारी है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर हम YouTube पर डेली दो से तीन बजे साइकेट्रिक का लेक्चर रहेगा मेरा, ठीक है। तो इसके लिए तैयार रहिए। एक बार मैं आपको बता देता हूं,
उसमें NHM और NORCET और kgmu ये लेटेस्ट एग्जाम लेते हैं।
दो से तीन बजे आप लोग मेरे साथ यहां पर तैयारी करेंगे स्टेट गवर्नमेंट और नेशनल सेंट्रल गवर्नमेंट के परीक्षाओं की, जैसे कि NHM, NORCET,
kgmu।
kgmu। तो सभी साथियों तैयार रहें, अभी और भी सरप्राइज खुलने वाले हैं, ठीक है। तो ऑल द बेस्ट।
तो देखिएगा बेटा, आप सबका मैं हृदय से चाहता हूं कि आप सब लोग जो हैं अपने जीवन में इसी तरीके से एक अच्छी फैकल्टी टीम के साथ, एक अच्छे कोऑर्डिनेशन के साथ, अच्छे गुरुओं के साथ में, क्योंकि देखिएगा जिंदगी में आगे बढ़ना सब कुछ नहीं होता है, लेकिन आगे बढ़े कैसे ये बहुत मैटर करता है। क्योंकि हमारी जिंदगी के अंदर मेरे दोस्तों यदि अगर हम बहुत सही रास्ते से आगे बढ़े होंगे तो उस मंजिल पे पहुंचकर हमें मजा आएगा, और यदि अगर हम गलत तरीकों से, गलत नीतियों से, गलत तरीकों से किसी जगह पे पहुंच गए तो हमें बार-बार डर लगता रहेगा कि यार किसी को पता ना चल जाए। तो मेरे साथियों, मैं आपसे यही कहूंगा कि मेहनत को अपने से अलग मत होने देना, संस्कारों को अपने से अलग मत होने देना, जोश को हमेशा पालने की कोशिश करना, और अगर मेरी इन बातों को मानते हुए आप आगे बढ़ेंगे तो कोई भी ऐसी ताकत नहीं होगी जो कभी आपको निराश कर दे, आपको कभी परास्त करने की कोशिश करे। आपको पता है कि जिंदगी में किसी चीज से डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सब कुछ लाइफ के अंदर यहीं से अर्जित होता है और वापस से यहीं से आपको खर्च करना है। क्योंकि हमने सुना है कि भाई साहब बड़े बुजुर्ग बोल के गए, महापुरुष बोल के गए कि व्यक्ति यदि अगर गरीब पैदा होता है तो उसमें उसका दोष नहीं होता है, लेकिन अगर वो गरीब ही मरता है तो सबसे बड़ा दोषी वही होता है, क्योंकि उसने क्या किया, मेहनत से जी चुराया। और इसीलिए मेरे दोस्तों मैं तीसरे टीचर को बुलाने वाला हूं मेरा, और अगले टीचर हैं बेटा जो आपको मैथ रीजनिंग पढ़ाएंगे। और मैथ रीजनिंग की क्लासेस DSSSB है, जैसे कि आपका, अ, NHM का एग्जाम अभी लेटेस्ट में आने वाला है, kgmu के अंदर भी आने वाला है। तो जो कुछ एग्जाम ऐसे हैं जिनके अंदर आपको करंट अफेयर की, जीके की और रीजनिंग की जरूरत पड़ती है, तो मैं अनुरोध करूंगा कि हमारे सर आएं और आप सबको बताएं कि किस टाइम कैसे क्लास लेंगे और कौन-कौन से एग्जाम से रिलेटेड उनको मदद पहुंचाएंगे। Most welcome.
गुड आफ्टरनून मेरे सभी दोस्तों और सभी साथियों को। मैं रवि संगी, मैं आपको इंडिया से इंडिया की जीके यानी कि जनरल नॉलेज होगी और राजस्थान की जो करंट है और राजस्थान की जो जीके उनसे संबंधित अपन यहाँ पे क्वेश्चन करेंगे और इनसे संबंधित जितने भी जो यहाँ पे आपके क्वेश्चन बनेंगे उनसे संबंधित सभी क्वेश्चन हम यहाँ पर देखेंगे। आपके यदि जो भी कोई समस्या होगी उनसे संबंधित सभी क्वेश्चन हम यहाँ पे देखेंगे और उनको सोल्व करेंगे, ठीक है। तो हम हमारी जो क्लास होगी वो यूट्यूब पे डेली 12 से 1 बजे के बीच में हमारी यूट्यूब पे क्लास होगी और उसी क्लास में हम राजस्थान की जीके और इंडिया लेवल की जीके और रीजनिंग के कुछ क्वेश्चन भी हम आपके लिए डेली लेके आएंगे, ठीक है। तो thank you, thank you sir.
बहुत बहुत अब देखिएगा बेटा, आने वाला है voogly का तीसरा जाबाज खिलाड़ी, जिसको मैं कहता हूं कि ये बड़ा खतरनाक टाइगर है और ये आप लोगों को वो बातें बताएगा और ऐसी ऐसी एंटरटेन के साथ में पढ़ाने वाला है जिससे तुम्हारा दिल भी खुश होगा और मस्त एंजॉयमेंट भी मिलेगा और नॉलेज भी मिलेगी। और आपको पता है कि इस साल कम्युनिटी का जो NORCET दिया था, भाई साहब मैंने कहा ना कि मुझे वो क्वेश्चन पसीना आ गया था करवाने में। मैंने कहा था ना मुझे आया ही नहीं था वो क्वेश्चन, तो मैंने तुम लास्ट में तुम लोगों को कह के गया था कि नहीं बेटा मुझे आ ही नहीं रहा, वो क्वेश्चन ही नहीं आ रहा, इतना खतरनाक वाला क्वेश्चन था। तो अभी आएंगे सर और आपको वो क्वेश्चन भी सोल्व करवाएंगे और समझाएंगे पूरी जानकारी कि वो कब क्लास लेंगे और कैसे क्लास लेंगे। Most welcome Chetan Sharma sir.
Good morning all of you. जैसा कि सर ने और सभी टीचर्स ने बताया, तो सबसे पहले बाद में आपके लिए पूरे नर्सिंग जगत के जितने भी बच्चे हैं, जो ये आज मेजर अनाउंसमेंट sahu sir ने किया है, तो आपके तरफ से sahu sir को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा कि जो नर्सिंग क्षेत्र में ये तो बहुत बड़ा योगदान दे ही रहे थे और बहुत साल से दे रहे हैं, लेकिन उन्होंने एक बहुत अच्छी पहल करी है कि आज voogly mci के अंदर सारे टीचर आपको यूट्यूब पे जो एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज होंगे, जो शायद आपके NORCET के अंदर हूबहू दिख-, देखने को मिले, जैसे कि एमएसएन में देखने को मिलते हैं। अब एमएसएन ही नहीं, बाकी के जितने भी सब्जेक्ट होंगे वो भी आपको NORCET या किसी भी सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट के एग्जाम के अंदर वो देखने को मिलेंगे और आपको ये एक मील का पत्थर साबित होगा। जो बच्चे वाकई अपना सपना लेके बैठे हुए हैं कि मुझे NORCET में जाना है, मुझे उस ईएसआईसी की वैकेंसी में जाना है, तो दोस्तों ये प्लेटफॉर्म उन बच्चों के लिए इतना ज्यादा सूटेबल और इतना ज्यादा मील का पत्थर साबित होने वाला है जो बच्चे। और इसके लिए मैं आपको बता देता हूं कि मैं आप लोगों से कम्युनिटी सब्जेक्ट जो आज के टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट बन चुका है दोस्तों, NHM, CHO या स्टेट गवर्नमेंट के जितने भी एग्जाम्स होते हैं उनके अंदर जो कम्युनिटी का वेटेज होता है काफी बहुत अच्छा वेटेज होता है कम्युनिटी का, और NORCET के अंदर भी ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो बच्चे हिल जाते हैं बेटा। तो सब्जेक्ट कोई छोटा बड़ा नहीं होता है, सारे सब्जेक्ट हमारे लिए प्रायोरिटी होते हैं। और इस कम्युनिटी को इस तरीके से पढ़ने वाले हैं हम यूट्यूब के माध्यम से कि आपको कम्युनिटी शायद पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस आपको उस एक घंटे की क्लास लेना है, उसके बाद आपको कम्युनिटी को उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों। एक एक कंसेप्ट क्लियर करके साथ हम एमसीक्यूज पे बात करेंगे जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और मेरा जो क्लास टाइम होगा दोस्तों वो होगा eight to nine P M rose daily, जो मैं आपको देखने को मिलूंगा, यही शक्ल देखने को मिलेगी दोस्तों, एट टू नाइन पीएम। और हम इस कम्युनिटी को इस कदर से, इस कदर से पढ़ने वाले हैं कि कम्युनिटी आपको बिल्कुल टिप्स पे याद होने वाली है। Thank you so much. एक बार फिर से मैं आप लोगों को और सर को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि जिन्होंने ये बहुत बड़ा कदम उठाया इस पूरे नर्सिंग जगत के लिए। Thank you so much all of you. Thank you sir.
अरे बेटा मजा आ रहा नहीं आ रहा है? कुछ आपने इमेजिन किया था क्या इतना बड़ा सरप्राइज होने वाला है, या फिर नर्सिंग के सारे स्टूडेंट्स को voogly इंस्टीट्यूट जो है वो देने वाला है, जो ना किसी ने इमेजिन किया और ना इन फ्यूचर I think कि कर पाएगा। मेरे दोस्तों आप सबका खर्चा मैं एफर्ट करूंगा, डोंट वरी एवरीवन, और आप सबका खर्चा मैं खुद एफर्ट करूंगा और आपको करने की जरूरत नहीं है। और voogly की पूरी टीम जो है, जितने भी मेरे एक्सपर्ट टीचर हैं वो सारे टीचर आप सबके साथ खड़े रहेंगे। अभी प्रेजेंट टाइम पर शुरुआत होगी सारे टीचर्स की। NHM एग्जाम सबसे डिमांडिंग एग्जाम है राजस्थान वालों के लिए, KGMU सबसे डिमांडिंग एग्जाम है और सबसे ज्यादा मोस्ट डिमांडिंग हमारे पास NORCET है। ये तीनों एग्जाम में आपको पहुंचा के ही दम लिया जाएगा। सबको बात समझ में आ गया? तो भाई साहब अब मैं आप सबको मिला देता हूं नॉन टीचिंग फैकल्टीज जो आप लोगों के लिए टेस्ट बनाते हैं, जो आप लोगों के क्वेश्चन वगैरह जो है अपडेट करते हैं प्रॉपर टाइम टू टाइम, आपके ऑनलाइन टेस्ट कंडक्ट करवाते हैं, ऑफलाइन टेस्ट कंडक्ट करवाते हैं। तो मोस्ट वेलकम सर जितेंद्र जी और कमल जी, ज्योति मैडम और प्रिया मैडम, मोस्ट वेलकम। जिनसे आप बात करते हो अक्सर कॉलिंग वगैरह लगाते हो ना कभी, तो किन से बात होती है आपकी, आज वो लोगों को भी आप जान लीजिएगा। या जितेंद्र सर कुछ कहना चाहो तो आप एक एक मिनट में बच्चों को अपनी बात कहें।
हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? voogly, मैं कमल राठौर, और मैं कहता हूँ कि जो पढ़ाई की जाए तो अच्छे से एकदम फ्रीडम होके की जाए और मस्त माहौल में की जाए। इतने सारे टीचर आपको मिले अच्छे अच्छे, तो उसका आप लाभ उठाएँ। धन्यवाद, thank you.
Hello nursing aspirants, जैसा कि sahu sir ने बताया कि पूरी voogly टीम आप लोगों के साथ पूरे 12 मंथ खड़ी रहेगी। जो भी एग्ज़ाम है, NHM, NORCET, ANM वगैरह जो भी है, उसी के लिए पूरी टीम आपके साथ हर दम हर वक्त खड़ी रहेगी। बस आपको अपने इरादे बुलंद करने हैं। Thank you.
नहीं नहीं, जाओ आप, जाओ पहले।
कैसे हो सभी स्टूडेंट्स? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। जैसे सर ने बताया कि सर के साथ साथ सारी फैकल्टीज अब आपको यूट्यूब पर पढ़ाएगी, और अगर आपको कोई भी क्वेरीज की आवश्यकता होती है तो आप मुझे कॉल करें और मुझसे संपर्क करें। Thank you.
Hello dear student, my name is Priya Sahu. मैं भी voogly के एक स्टाफ हूँ जो आपके लिए, अ, आपसे कॉलिंग पे बात करती हूँ, आपको बताती हूँ कि आपको एनी जो भी प्रॉब्लम है आप हमसे पूछें, हमसे डिस्कस करें। कोई भी प्रॉब्लम है तो आप सबसे पहले हमें कॉल करें, हमसे पूछें, जो भी बात है आपको जो भी डाउट है सारे हम क्लियर करेंगे। और voogly के साथ आप स्टडी करें, रेगुलर डेली क्लासेस ले, अटेंड करें और टेस्ट अटेम्प्ट करें जो आपके लिए फ्री ऑनलाइन टेस्ट प्रोवाइड किए जा रहे हैं voogly के द्वारा। और डेली रेगुलर क्लासेस अटेंड करें टाइम टू टाइम। जो भी voogly की फैकल्टी आपको डील कर रही है, आपको इतनी मेहनत कर रही है आप सब लोगों के लिए, तो हम आशा करते हैं कि आप सब भी उनके लिए इतनी मेहनत करें और अपना सिलेक्शन लें। Thank you so much.
सब आ जाओ एक बार एक साथ मिल लो सब। तो देखिएगा बेटा, हम हमारी तरफ से हमारा कमिटमेंट जो है वो आप सबको मैंने दिया और कोशिश की है मैंने कि मेरे साथियों आप सब लोग वही अपने जो प्रिपरेशन करने का एक्सीलेंट से एक्सीलेंट क्या मेथड हो सकता है, क्या तरीका हो सकता है, आगे आ जाओ चाहो तो आगे, क्या मेथड हो सकता है, क्या तरीका हो सकता है, वो हम बताने की पूरी कोशिश करेंगे। और जैसा कि आप लोगों ने सुना है, ये कोई सपना नहीं है, आप हकीकत में सुन रहे हो। आप यूँ मत सोच लेना कि आप शायद रात को बैठे हो और एक सपना देख रहे हो।
बिल्कुल रियल फैक्ट्स में आपको बात कर रहा हूं कि सारे नॉन टीचिंग जो हैं वो आपके लिए खड़े हैं, किसी भी तरह से आप मदद मांगिएगा आपको देंगे। और जैसा मैंने कहा है, कह रखा है आपको कि किसी भी तरह का क्वेश्चन अगर आपके पास है आप भेजिए, हम उसका भी आंसर देंगे आपको। कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप कहाँ पढ़ते हैं, फर्क पड़ता है कि आप सेलेक्ट कैसे होंगे, इस बात से फर्क पड़ेगा मेरे दोस्तों। तो पूरे टीचर्स का मैं तह दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं कि वो आज ये समझ पाए कि नर्सिंग प्रोफेशन को आखिरकार जरूरत किस चीज की है। और मैं हमेशा आप लोगों को भी कहता हूं कि आप लोग इस प्रोफेशन की एक बहुत बड़ी ईंट है और ईंट से ईंट अगर मिल जाए तो एक बिल्डिंग खड़ी हो जाती है, एक इमारत खड़ी हो जाती है। और आज मैं मेरे सभी फैकल्टीज को एक साथ देख करके और बच्चों के लिए समर्पण भावना देख करके और सारे स्टाफ को देख करके मेरे दिल में भी एक अलग ही खुशी महसूस हो रही है। तो सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और wish you all the best मेरे बच्चों। आप सब यूं ही जीवन में आगे बढ़ते रहें, कोशिश करते रहें। हमसे जितनी भी मदद पहुंचेगी हम डेफिनेटली आपको ये मदद पहुंचा करके और आपकी जीवन की सक्सेस स्टोरी में एक सहारा बनने का पूरा प्रयास करेंगे। अगर हम सहारा बने बन पाएंगे तो डेफिनेटली हम कोशिश करेंगे कि एक छोटा सा सहारा हम भी बने, ताकि जब आप सक्सेस हों तो कम से कम कहीं ना कहीं आपके दिल में मेरे उस टीचर का नाम भी होना चाहिए जिसने आपको पढ़ा करके और इस काबिल बनाया है। Thank you so much, wish you all the best. Har Har voogly घर घर voogly, wish you all the best. तो I think बच्चों बिल्कुल क्लियर बात समझ में आ गया होगा सब लोगों को। तो आज जो अपना नाइन लेक्चर्स का रिवीजन हुआ है, नाइन लेक्चर्स के बाद समय ज्यादा हो गया है। अब मैं आपको बाकी का जो नेक्स्ट संडे को रिवीजन क्लास रखूंगा, दस क्लासेस उसके अंदर रिवाइज करवाएंगा। इस तरह से हम पार्ट्स में डिवाइड करके कर लेंगे, एक दिन में पूरा कंप्लीट नहीं करेंगे। तो चलिएगा, thank you so much, wish you all the best.